हेलो एवरीवन, तो यार आज हम है ना एक शॉट में जो बायोमोलिक्यूल का एक पार्ट होता है कार्बोहाइड्रेट्स पूरा निपटाने वाले हैं। सारे मॉलिक्यूल्स, चाहे वो ग्लूकोज हो, फ्रक्टोज हो, सुक्रोज हो, माल्टोज हो, स्टार्च हो, सब कुछ आज अपन रिवाइज कर लेंगे। एपीमर्स, एनोमर्स, एवरीथिंग एक शॉट में, ठीक है। सबसे पहले तो वो बच्चों को मैं जगाना चाहता हूं जो अपने गोल को छोड़ के कहीं इधर उधर भाग रहे हैं, जिनको सामने इतना बढ़िया जो टाइम मिला है उसमें रैंक फोड़ने की जगह ये दिख रहा है कि यार मेरे को आप इतना सारा टाइम दे दिया सर, पता नहीं है एग्जाम कब होगा सर, ये वो जो दस तरह की बकवास बातों में अपना टाइम डाल रहे हैं ना, उनके पैशन को, उनके गोल को एकदम पागलों की तरह फॉलो नहीं कर रहे। सबसे पहले तो वो लोग जाग जाओ, क्योंकि आप अगर अभी अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दोगे, अगर आप अभी समय की वैल्यू नहीं करोगे तो समय आपकी वैल्यू नहीं करेगा। और जिस इंसान की समय वैल्यू करना छोड़ देता है ना, उनका कुछ नहीं हो सकता। चलो चालू करते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स है ना, इसके एग्जाम्पल बहुत कॉमन एग्जाम्पल है। बिना कार्बोहाइड्रेट के आपकी जिंदगी नहीं चल सकती। Carbohydrate are the one of the most essential चीजें जिसको हम डेली लाइफ में कंज्यूम करते हैं, अलग-अलग तरीके से, खाने में या फिर हम पहनने में या लकड़ी की तरीके से, हर जगह आपको कार्बोहाइड्रेट दिखेगा। ग्लूकोज, ठीक है, Parle G, Glucon D biscuits, fructose, आप जितने भी फ्रूट्स खाते हो उसमें जो शुगर वाला पार्ट होता है, जो मिठास आती है, वो अपने फ्रक्टोज भैया के कारण आती है। किसके कारण आती है? फ्रक्टोज के कारण आती है, ठीक है। सर इन दोनों का तो फॉर्मूला सेम है, कंपाउंड अलग-अलग क्यों है? क्योंकि यहां पे फंक्शनल ग्रुप अलग-अलग है। देखते हैं अभी इनके बारे में, ठीक है ना। ये फंक्शनल आइसोमर्स हैं, ठीक है भैया। Cellulose and starch C six H ten O five, C six H two O five N, ठीक है, आपके कपड़े हो गए, या फिर जो एक्सेसिव, अ, फूड आपकी बॉडी में स्टोर किया जाता है वो सेल्यूलोज एंड स्टार्च ही होता है। तो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जबरदस्ती इसको रटने का नाम बना रखा है। देखो थोड़ा बहुत क्या है कि ये इंफॉर्मेटिव चैप्टर है, है ना, यहाँ पे समझने का कम है, इंफॉर्मेशन थोड़ी सी ज्यादा है, पर जो इंफॉर्मेशन है ना वो आपके डेली लाइफ में बहुत काम आती है। बाकी अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स पढ़े थे इसके पहले वो बहुत समझने के थे, बहुत प्यारे से थे, पर उनका डेली लाइफ में उतना भी यूज नहीं था जितना इस चैप्टर का है। Biomolecules, ठीक है, जो हमको या तो प्लांट से मिलते हैं या एनिमल से मिलते हैं, तो या तो हमारी बात है, हमारे आसपास की जीवन की बात है, तो, तो ये तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं? पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन, या फिर वो सब्सटेंस जिनका हाइड्रोलिसिस करने पर हमको ये पॉलीहाइड्रोक्सी, अ, एल्डिहाइड और कीटोन मिलते हैं। पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब बहुत सारे OH ग्रुप, पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉली मतलब बहुत सारे, हाइड्रोक्सी मतलब OH ग्रुप, तो एल्डिहाइड और कीटोन के अलावा इनमें बहुत सारे OH ग्रुप भी होते हैं। इनको क्या बोला जाता है? कार्बोहाइड्रेट्स बोला जाता है। चलिए बहुत सड़ी है ना।
कार्बोहाइड्रेट्स को दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, शुगर और नॉन शुगर। जो शुगर होते हैं वो या तो मोनोसैकेराइड्स या डाइसैकेराइड्स या ओलिगोसैकेराइड्स होते हैं। सैकेराइड माने होता है शुगर, ठीक है, तो इसलिए इनको सैकेराइड्स भी बोला जाता है। किसको? कार्बोहाइड्रेट को। शुगर जो होती है, आहा, बिना शुगर के जीवन हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। मीठा मीठा, sweet in taste, crystalline and soluble in water, ठीक है। मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड्स में एल्डोस मतलब जिसमें एल्डिहाइड ग्रुप फंक्शनल ग्रुप है, कीटोज जिसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, ओलिगोसैकेराइड्स, डाइसैकेराइड्स तो सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज, ट्राइसैकेराइड्स, रिफाइनोज और टेट्रासैकेराइड्स, ऐसे करके टेन तक, टू से टेन को ओलिगोसैकेराइड्स बोला जाता है। मोर देन टेन को पॉलीसैकेराइड्स बोला जाता है। ये नॉन शुगर होते हैं, मीठे नहीं होते, टेस्टलेस होते हैं, अमॉर्फस सॉलिड होते हैं। ये क्रिस्टलीन होते हैं और, अ, नॉन शुगर जो है पॉलीसैकेराइड्स वो अमॉर्फस होते हैं। पानी में इनसॉल्युबल हैं और बहुत सारे मोनोसैकेराइड्स ये आपको दे देंगे अगर आप इनका एसिडिक हाइड्रोलिसिस कराओगे तो, ठीक है। तो C six H twelve O five N मतलब ये एक पॉलीमर है, बहुत बड़ा कंपाउंड होता है, पॉलीसैकेराइड होता है, ठीक है। इसका जब हम हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हमको बहुत सारे मोनोसैकेराइड्स मिलते हैं। क्या मिलते हैं? मोनोसैकेराइड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और डिटेल में इनको समझते हैं। मोनोसैकेराइड्स को सिंपल शुगर भी बोला जाता है। ये वो शुगर हैं जिनको आप यार इन पे जब आप पानी का अटैक कराओगे ना मोनोसैकेराइड्स पे, तो ये फर्दर ब्रेक नहीं होंगे, इसलिए इनको क्या बोला जाता है? मोनो, क्योंकि ये एक नॉन ब्रेकेबल यूनिट है पानी से। कुछ बच्चों को लगता है कि ये कभी ब्रेक ही नहीं हो सकते। भाई कोई भी कंपाउंड ब्रेक किया जा सकता है। यहाँ पे स्पेसिफिकली हाइड्रोलिसिस की बा-, बात हो रही है। अगर ये हाइड्रोलिसिस के द्वारा ब्रेक नहीं हो सकते तो मोनोसैकेराइड्स हैं, ठीक है। ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज, राइबोज, डीऑक्सीरिबोस, ठीक है। चलिए, अगर एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है तो हम मोनोसैकेराइड्स को एल्डोज बोलते हैं, ठीक है। और अगर कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है तो हम इसको कीटोज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कीटोज। तो अगर एल्डिहाइड है तो एल्डोज और अगर कीटोन है तो कीटोज, ठीक है। चलिए, ओलिगोसैकेराइड्स वो शुगर्स जो दो से दस मोनोसैकेराइड यूनिट को यील्ड करती है हाइड्रोलिसिस पे, मतलब ये ओलिगोसैकेराइड्स इस तरह से बने होते हैं। मान लो चार का है, हमने पानी डाला तो ये टूट जाएगा, ये टूट जाएगा, ये टूट जाएगा। एम माने मोनोसैकेराइड्स, तो ये बहुत सारे मोनोसैकेराइड से इकट्ठा होकर बने होते हैं। जब हम इस पे पानी का अटैक कराते हैं, हाइड्रोलिसिस कराते हैं, तो ये ब्रेक होकर दो सौ दस, मतलब या तो दो या फिर दस, इनके बीच का कुछ भी, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस हमको मोनोसैकेराइड्स देते हैं हाइड्रोलिसिस पे। Common example sucrose, maltose, lactose etcetera, ठीक है। पॉलीसैकेराइड्स ये नॉन शुगर होते हैं जो बहुत सारे मोनोसैकेराइड देते हैं, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। C six H ten O five N इनका जनरल फॉर्मूला है। स्टार्च, सेल्यूलोज, ग्लाइकोजन सबसे कॉमन एग्जांपल्स हैं, इनको अपन इंडिविजुअली भी देखेंगे, ठीक है। चलिए, कार्बन एटम के बेसिस पे मोनोसैकेराइड्स को हम फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं एज ट्रायोसिस, टेट्रासिस, पेंटोसिस, हेक्सोसिस। मतलब अगर तीन कार्बन है तो ट्रायोसिस कहलाएगा, चार कार्बन है तो टेट्रासिस कहलाएगा। एक टेबल बना के देख लेते हैं, ठीक है। एल्डोज और कीटोज को तीन कार्बन है तो ट्रोपोज या ट्रायोस तो एल्डोसिस कहलाएंगे एल्डोट्रायोस, कीटोन्स कहलाएंगे कीटोट्रायोस। सिमिलरली चार कार्बन पर एल्डोटेट्रोज, कीटोटेट्रोज। पांच कार्बन पे पेंटोज कॉमन वर्ड हो जाएगा, तो अगर एल्डिहाइडिक ग्रुप है तो एल्डोपेंटोज, कीटोन है तो कीटोपेंटोज, ठीक है। पांच कार्बन में अगर सीएचओ को इंक्लूड करते हैं तो एल्डोपेंटोज, जैसे एक आपको नाम बता रहा हूं जस्ट इसमें कि कैसा दिखता है ये, तो ये इस तरीके से दिखता है। ये कौन सा ग्रुप है अपना, एल्डिहाइड, तो ये क्या कहलाया, पेंटोस, ठीक है। तो एल्डोपेंटोज क्या कहलाया ये, एल्डोपेंटोज। एल्डिहाइड है ये कैसे पता चल रहा है, इससे। पांच कार्बन है कैसे पता चल रहा है, पेंट से। तो पांच कार्बन वाला अपना क्या है ये, कार्बोहाइड्रेट है, मोनोसेकेराइड, तो एल्डोपेंटोज, ठीक है। पांच कार्बन का कीटोन हो जाएगा तो कीटोपेंटोज, नाम है कॉमन राइब्यूटोज, ऐसा दिखता है, तो ये कीटोनिक ग्रुप हो गया। छह कार्बन लोगे तो एल्डोहेक्सोज, दिस इज द, मतलब ये जो अपना एल्डोहेक्सोज होता है ना, ये सबसे फेमस कार्बोहाइड्रेट है जिसका नाम आपने इतनी बार सुना है। हमको थोड़ी भी थकान ज्यादा हो जाती है तो मम्मी बोलती है कि यार ले नींबू पानी में तेरे को ग्लूकोज डाल के दे देती हूँ, ठीक है, ऑरेंज जूस में ग्लूकोज डाल के हम पी लेते हैं। तो ये बहुत फेमस है, very famous and very important, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसका स्ट्रक्चर आपकी जिंदगी में इतना अच्छे से रमा हुआ होना चाहिए ना, आपके दिमाग में, आत्मा में उतरा हुआ होना चाहिए कि बस। तो ये इस तरीके से दिखता है, चाहो तो पॉज करके इस मॉलिक्यूल को निहार सकते हो, ठीक है। चलें आगे, तो ये अपना हो गया ग्लूकोज भाई साहब, डी ग्लूकोज। आपको डीएल नॉमेनक्लेचर आता है अपने पेरेंट कार्बन से, मतलब जो पेरेंट फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप के कार्बन से जो सबसे दूर है उस कार्बन के राइट में, तो इसलिए क्या कहला रहा है, डी ग्लूकोज। लेफ्ट में होता अगर ये वाला ग्रुप तो क्या कहलाता, एल ग्लूकोज। ऐसा होता है क्या? नहीं होता सर। एल ग्लूकोज कौन कहलाएगा, इसका मिरर इमेज जो होगा वो एल ग्लूकोज कहलाएगा, ठीक है। तो कीटोहेक्सोज ये ऐसा कुछ दिखता है, ये डी फ्रक्टोज है, ये क्या है, डी फ्रक्टोज है। चलिए बहुत बढ़िया। कार्बोहाइड्रेट की अगर हम स्टीरियोकेमिस्ट्री की बात करें तो डी एंड एल शुगर्स, जैसा कि मैं अभी आपको बता रहा था, तो जो सीरीज होती है एल्डोजेस या कीटोजेस की, जिसमें penultimate carbon atom C H two O H group के जस्ट ऊपर वाला, लास्ट चेन में लास्ट वाला, वो अगर टुवर्ड्स राइट होता है तो डी शुगर्स कहलाता है, और टुवर्ड्स लेफ्ट होता है तो एल शुगर्स कहलाता है। डी और एल का हम डिटेल में नहीं जाएंगे, इसका फिशर प्रोजेक्शन करेंगे तो ये अपना डी ग्लूकोज हो जाएगा, डी कंपाउंड हो जाएगा, ग्लूकोज नहीं है, इसका नाम तो ग्लीसर एल्डिहाइड है। सो ये डी ग्लीसर एल्डिहाइड है, इसकी जो मिरर इमेज होती है वो कहलाती है एल ग्लीसर एल्डिहाइड। तो डी कंपाउंड की मिरर इमेज एल कंपाउंड होता है। आप रैंडम किसी एक कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर दोगे तो कंपाउंड बदल जाएगा। इस चीज का हमको खास ध्यान रखना है। क्या रखना है? खास ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया। एल्डो एक्सोज में बात करें तो ये डी ग्लूकोज है, इसका एग्जैक्ट मिरर इमेज वो एल ग्लूकोज है, ठीक है। नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं? चार। अनसिमेट्रिक है क्या? बिल्कुल है। तो नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स कितने हो जाएंगे? टू की पावर एन, जहां पे एन की वैल्यू है चार, तो सोलह। तो इसमें से डी शुगर्स होंगे आठ और एल शुगर्स हमारे होंगे आठ, ठीक है। चलें आगे। चलिए एपीमर्स क्या होते हैं भाई? वो पेयर डायस्टीरियोमर्स का जो कि सिर्फ एक कॉन्फ़िगरेशन पे चेंज हो जाता है, सिर्फ एक सिंगल कार्बन पे इनका कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाता है, उनको बोला जाता है एपीमर्स। तो इसका एग्जांपल देख लेते हैं। ये हमारे पास तीन कंपाउंड है, अब आप इनको ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम इन दोनों को देखते हैं। तो ये one carbon, two carbon, three carbon, four carbon, five और सिक्स। अब देखो टू पे एग्जैक्टली सेम है, थ्री पे एग्जैक्टली सेम है, फाइव पे एग्जैक्टली सेम है, सिक्स पे एग्जैक्टली सेम है, कोई अंतर नहीं है। पर जो फोर्थ वाला ग्रुप है, मतलब ये जो ग्रुप है, यहां पे आप देखोगे तो एक सिंगल कार्बन एटम पर कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो गई है, इसलिए ये कहलाते हैं एपीमर्स। क्या कहलाते हैं? एपीमर्स। यहां पे आप ढूंढ लो तो वन पे एकदम एक जैसा है, टू पे एक जैसा है, थ्री पे एक जैसे हैं, ये फोर्थ पे एक जैसे हैं। तो आ, हम अगर इसको देखेंगे तो बेसिकली जो अपना, सॉरी ये वन है, यहाँ पे मार्किंग गलत हो गई इसलिए कंफ्यूजन हो गया। This is one, this is two, this is one, this is two. तो सेकंड वाले कार्बन पर हमने चेंज कर दिया है। थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ ये एकदम सेम है दोनों कंपाउंड में, सिर्फ सेकंड वाले कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज्ड है, इसलिए ये कौन से वाले एपिमर है? सी टू। जिस कार्बन पे चेंज है उसको अपन सबस्क्रिप्ट में नीचे लिख देते हैं, तो सी फोर और सी टू एपिमेरिक कार्बन, ठीक है। चलें आगे। चलिए ग्लूकोज कैसे प्रिपेयर किया जाता है? बहुत सिंपल है। आप क्या करते हो कि आप ये C twelve H twenty two O eleven लेते हो, ठीक है, इसके आप एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा लेते हो। एसिडिक हाइड्रोलिसिस कराने से दो कंपाउंड बनते हैं, एक अपना ग्लूकोज और एक अपना फ्रुक्टोज। ये कंपाउंड होता है सुक्रोज। सुक्रोज के हाइड्रोलिसिस से ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनते हैं। तो जब हम सुक्रोज को अलग से देखेंगे इसी लेक्चर के अंदर तो इसको थोड़ा सा और डिटेल में कवर करेंगे। ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, ठीक है, मतलब क्लॉकवाइज रोटेशन करता है, और ये लेवो रोटेटरी होता है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है। तो glucose is dextro rotatory and fructose is levo rotatory. खास बात, सुक्रोज डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। जब ओरिजिनली हम सुक्रोज लेते हैं, जब वो कन्वर्ट नहीं हुआ होता तो वहां पे एक क्लॉकवाइज रोटेशन आ रहा होता है, जो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है अपना सुक्रोज, ठीक है। चलिए तो स्टार्च को जब आप हाइड्रोलिसिस कराते हो तो आपको बहुत सारा ग्लूकोज मिलता है। स्टार्च के हाइड्रोलिसिस से भी हमको ग्लूकोज ही मिलता है, ठीक है। अब खास बात देखना कि सर आपको कैसे पता चला कि इसमें छह कार्बन है और formula C six H twelve O six ही है और एक ग्रुप एल्डिहाइडिक है। ये सारी चीजें साइंटिस्ट लोगों ने कैसे पता लगाई होगी? हम किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का स्ट्रक्चर कैसे पता लगाते हैं? एक बहुत शानदार सी छोटी सी झलक आपको देता हूं, देखो इसकी, इतना मजा आएगा ना हमको इसका स्ट्रक्चर डिड्यूस करने में। Molecular formula C six H twelve O six, क्या किसी को सपने में आया क्या? बिजली कौन दी क्या किसी के? क्या किसी को ड्रीम आया क्या? ऐसा कुछ नहीं होता, सब कुछ एक्सपेरिमेंटल होता है, बरसों की मेहनत का रिजल्ट होता है। सबसे पहले हमने क्या किया कि HI के साथ रिडक्शन करा लिया। HI मतलब ऑक्सीजन का दुश्मन, HI red phosphorus, oxygen नहीं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का दुश्मन, ठीक है, ये सारे ऑक्सीजन खा जाएगा। जब हमने रिएक्शन करवाया तो हमको एन हेक्सेन मिला। इससे एक बात तो तय हो गई कि भैया यहां पे छह कार्बन थे, तो हमने क्या रिड्यूस कर लिया कि सिक्स कार्बन का कंपाउंड है, तो फॉर्मूला आ गया सी सिक्स, ये तो हमको पता चल गया, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अगला हमने क्या किया कि इस कंपाउंड के साथ ऑक्साइम का रिएक्शन करवा लिया। अब ये जो ऑक्साइम है ना, ये एल्डिहाइडिक ग्रुप के साथ रिएक्ट करता है, मतलब ये कार्बोनिल ग्रुप के साथ रिएक्ट करता है, ये अपने को पता है, कार्बोनिल ग्रुप में अपन ने देख लिया। और इसका सिर्फ एक ही इक्विवेलेंट, मतलब इस पूरा अगर हमने इसको एक मॉलिक्यूल लिया है तो इसका सिर्फ एक ही मॉलिक्यूल कंज्यूम होगा। अगर आप दो ऑक्साइम ले लोगे तो एक ऑक्साइम वेस्ट चला जाएगा, ठीक है। तो हमको ये पता चल गया कि यार एक कार्बोनिल ग्रुप है, हमको क्या पता चला कि एक कार्बोनिल ग्रुप इसमें प्रेजेंट है। चलिए बहुत बढ़िया, ग्लूकोज ऑक्साइम यहां पे बन गया। हमने HCN के साथ रिएक्शन करवा लिया तो हमने ये कंफर्म कर लिया एक ही साइनोहाइड्रिन बना, तो ये हमने पुष्टि कर ली, 100% श्योर कर लिया कि यार कार्बोनिल ग्रुप तो एक ही है, अगर ज्यादा होते तो HCN के साथ ज्यादा साइनोहाइड्रिन बन सकता था। चलिए बहुत बढ़िया, हमने एसिटाइलेशन करा लिया। एसिटाइलेशन किसका होगा? ऑक्सीजन जहां पे अल्कोहल की तरह से प्रेजेंट है वहां पे होगा, मतलब पांच अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट है। एल्डिहाइड का ये एसिटाइलेशन में कुछ नहीं बिगड़ता इस तरीके वाले में, तो मतलब यहाँ पे पांच OH ग्रुप प्रेजेंट है, ये भी पता चल गया। तो छह कार्बन है जिसमें से एक पर कार्बोनिल है और पांच पर अल्कोहल है, हमको ये अभी तक पता चल चुका है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो पेंटा एसिटाइल ग्लूकोज बन गया। फिर हमने क्या किया, HNO3 के साथ रिएक्शन करवा लिया जिससे हमारा सैकरिक एसिड बन गया। तो HNO3 क्या होता है? ऑक्सीजन देता है। क्या कराएगा? ऑक्सीडाइज कराएगा। किसको? प्राइमरी अल्कोहल्स को और एल्डिहाइड्स को। किसको करा देगा? प्राइमरी अल्कोहल और एल्डिहाइड। तो हमको क्योंकि ऊपर भी एक एसिड मिल गया, कीटोन फर्दर ऑक्सीडाइज नहीं होते इस तरीके से, तो आपको अगर ऊपर भी एक एसिड मिल गया इसका मतलब ये ग्रुप जो था वो एल्डिहाइड था और जो नीचे वाला था वो वन डिग्री अल्कोहल था। तो बस तो यार हमको रिएजेंट्स की प्रॉपर्टीज पता होती हैं, जो अटैक करने वाले हैं, जो रिएक्शन करने वाले हैं, उसकी हमको प्रॉपर्टीज पता होती हैं, जिससे हम डिड्यूस करते हैं कि यार सामने वाले मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर कैसा है, सामने वाले मॉलिक्यूल में हर चीज अपने को कैसी दिखती है, ये डिडक्शन हो जाता है। ठीक है, तो यार इतना ब्यूटीफुल है हमारा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो डी ग्लूकोज कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है। चलिए आगे चलते हैं। अब ग्लूकोज का है ना रिंग स्ट्रक्चर होता है। सर अभी तो आपने ओपन स्ट्रक्चर प्रूव किया, ये जो रिएक्शन अगर हम रिंग स्ट्रक्चर पे भी कराएँगे तो भी सेम आएगी। कुछ कुछ ऐसी बातें हुई जिससे साइंटिस्ट को लगा यार ये ओपन चेन नहीं है यार, ये रिंग में भी एग्जिस्ट करता है। अब बताता हूं कि ऐसा क्यों पता चला। ग्लूकोज जो है ना वो पिंक कलर नहीं देता शिफ रिएजेंट के साथ। तो अगर फ्री एल्डिहाइड होता तो आपको पता है कि फ्री एल्डिहाइड शिफ टेस्ट देता है। जिसने भी कार्बोनिल कंपाउंड का रिवीजन ढंग से किया है, मेरा वीडियो देखा है, उनको पता होगा, जिसने नहीं देखा, और अगर आपको नहीं पता तो पहले प्लीज कार्बोनिल कंपाउंड्स का रिवीजन वीडियो जाके देख लेना, यहीं पे काम आएगा, उसके बाद काम नहीं आएगा तो इस वीडियो को पूरा करके कार्बोनिल कंपाउंड का रिवीजन वीडियो देख लेना। ठीक है, तो ये फ्री एल्डिहाइड ग्रुप यहां पे प्रेजेंट नहीं है, फ्री एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट नहीं है क्योंकि शिफ टेस्ट यहां पे नहीं दिया गया। चलिए बहुत बढ़िया। दूसरा, ये एडक्ट नहीं बनाता NaHSO3 NH3 के साथ, ये क्या है, वीक रिएजेंट्स है। अगर एल्डिहाइड होता तो एडक्ट बन जाता, पर एल्डिहाइड नहीं है इसलिए वीक रिएजेंट के साथ रिएक्शन नहीं हो रहा, फ्री एल्डिहाइड नहीं है। ठीक है, Glucose exist in two isomeric form, glucose दो आइसोमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ये एक बड़ी अजीब सी बात थी कि यार दो आइसोमेरिक फॉर्म कैसे आ सकते हैं इस ओपन चेन कंपाउंड में, वो भी हमको देखना था। ठीक है, म्यूटा रोटेशन शो करता है, म्यूटा रोटेशन क्या होता है वो आपको थोड़ी देर में बताएंगे। तो ये चारों प्रॉपर्टीज को देखकर साइंटिस्ट लोगों का दिमाग खराब हो गया कि यार ये ना सिर्फ ओपन चेन कंपाउंड तो नहीं हो सकता, there is more to it than we can see with our eyes. जो हम अपनी आंखों से देख सकते हैं उससे काफी ज्यादा इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में, ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में छुपा हुआ है। तो अब अपने को इसके रिंग स्ट्रक्चर को डिड्यूस करना है और देखना है कि यार ये कैसा दिखता है। ठीक है, तो पढ़ जाए इसके पीछे, पीछे पढ़ेंगे तो आंसर आएगा। एक जो कॉमन दिक्कत आप सबके साथ होती है, हमारे साथ भी होती है, कि हम बहुत ज्यादा प्रॉब्लम सेंट्रिक होते हैं। ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, ऐसा बेकार चल रहा है, वैसा बेकार चल रहा है। नहीं, सोल्यूशन सेंट्रिक होने का, यार ये है ना, तो अच्छा इसमें ऐसा हो रहा होगा तो चलो सोल्यूशन ढूंढते हैं। ठीक है, चलो तो भाई कैसा होता है स्ट्रक्चर, कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ पे हमारा एक हेमी एसिटल लिंकेज बन गया है, इसका जो प्रॉपर रिंग फॉर्म है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, अब ये स्ट्रक्चर और जो दूसरा स्ट्रक्चर रहता है ओपन चेन कंपाउंड, वो इसके एक सोल्यूशन में इक्विलिब्रियम में रहता है। देखो सोल्यूशन के अंदर बहुत सारा पानी तो हो गई ग्लूकोज के साथ साथ, तो जैसे ही पानी इसके पास आता है तो कुछ इस तरीके से खुल जाता है, दो OH ग्रुप एक कार्बन पर, तो एक पानी बन के बाहर, तो डबल बॉन्ड O आ जाएगा, तो ये हमारा नॉर्मल ग्लूकोज का स्ट्रक्चर आ गया। ये ओपन चेन स्ट्रक्चर है, ये रिंग स्ट्रक्चर है, ये दोनों एक दूसरे से इक्विलिब्रियम में रहते हैं और ये इंटरचेंज होते रहते हैं, होते रहते हैं, होते रहते हैं। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट बात है, है ना। तो अभी हमको म्यूटा रोटेशन समझना है, दो आइसोमर कैसे हैं वो समझना है, चलो उस पर दिमाग लगाते हैं, ठीक है। ग्लूकोज दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है रिंग की तरीके से, alpha glucose and beta glucose. क्या क्या फॉर्म होते हैं? अल्फा एंड बीटा, ठीक है। तो ये जो है जिसमें OH नीचे की तरफ है, कौन सा वाला OH? जो हेमी एसिटल या एसिटल वाले ऑक्सीजन के साथ कार्बन वाला पार्ट होता है, इस कार्बन का जिसपे दो OH अटैच्ड हैं, उस कार्बन का जो पार्ट होता है वो जो OH अगर नीचे है तो कहलाता है अल्फा, ठीक है। इसको हम नाम देते हैं अल्फा और अल्फा डी ग्लूकोपायरानोस। क्यों? क्योंकि एक पायरानोस रिंग है। कैसी रिंग है ये? पायरानोस रिंग है। और ग्लूको क्योंकि ग्लूकोज, और ये एक हेमी एसिटल है, इसमें OH ऊपर है तो ये कहलाएगा beta. So this is beta D glucopyranose. ये क्या है? बीटा डी ग्लूकोपायरानोस। क्या है भाई ये? बीटा डी ग्लूकोपायरानोस है, ठीक है। और ये कार्बन की खास बात क्या है? ये वही कार्बन है जो कार्बोनिल ग्रुप वाला कार्बन था। अगर हम ओपन चेन स्ट्रक्चर इसका लेते तो अगर कार्बोनिल ग्रुप वाले कार्बन पर नीचे की तरफ OH तो अल्फा, और अगर OH ऊपर तो बीटा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। एनोमर्स क्या होता है वो देख लेते हैं। एनोमर्स वो स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं जो सिर्फ एक सिंगल कायरल सेंटर पे, बहुत सारे कायरल सेंटर में से एक कार्बन पर जो एक दूसरे के रिंग चेन आइसोमर भी होते हैं, वो स्टीरियो आइसोमर क्या कहलाते हैं? एनोमर, जो एक सिंगल कायरल सेंटर पर डिफर करते हैं, किसमें? उनके कॉन्फ़िगरेशन में, जैसे अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज और बीटा डी ग्लूकोपायरानोज। तो दो शुगर जो डिफर करते हैं कॉन्फ़िगरेशन में एक सिंगल कार्बन पे, जो कि कार्बोनिल कार्बन था ओपन चेन फॉर्म का, उनको एनोमर्स बोलते हैं। सो फॉर एग्जांपल ये दोनों एनोमर्स हैं, क्यों? क्योंकि ये कार्बोनिल कार्बन है ओपन चेन कंपाउंड का, ठीक है, हमारे डी ग्लूकोज का, और ये कॉन्फ़िगरेशन में डिफर कर रहे हैं, एक में OH नीचे है, एक में OH ऊपर है, बाकी सब में कॉन्फ़िगरेशन एकदम सेम है। तो ये दोनों क्या हो गए? एक दूसरे के एनोमर्स हो गए। क्या हो गए ये? एक दूसरे के एनोमर्स हो गए। चले चलो भाई आगे चलो, पूरा ध्यान से जागते हुए पढ़ना, सो मत जाना कोई भी। यार ये टॉपिक थोड़ा सा ऐसा ही है, ठीक है, पर पढ़ना तो है क्योंकि फोड़ना तो है, और जो जो भी करना पड़ेगा करेंगे, फालतू बहाना नहीं बनाएंगे कि सर याद नहीं होता, वो नहीं होता, सब याद होता है तुमको, सारे दोस्तों के नाम याद है, उन्होंने क्या क्या कांड किए थे किस किस साल में, सब तुम्हारे को याद है। ऐसा नहीं होता है हमारे दिमाग में जो हम याद करना चाहते हैं याद होता है। जब प्योर अल्फा डी ग्लूकोज को हम डिसॉल्व करते हैं, एकदम तुरंत तुरंत जब हम उसको डिसॉल्व करने के बाद उसका रोटेशन नापते हैं तो 112 डिग्री आता है। पर आप छोड़ के चले गए पानी के अंदर, आप थोड़े टाइम बाद वापस आए, अब जब आप रोटेशन देखोगे तो 52.5 डिग्री आएगा, आपको दिमाग खराब हो जाएगा, यार ये हुआ क्या? जब मैंने पिछली बार चेक किया था तो 112 डिग्री आया, अब मैं जब छोड़ के गया तो ये तो 52.5 डिग्री आ गया। तो क्या किसी ने सॉल्यूशन तो चेंज नहीं कर दिया? कोई हमारे साथ मस्ती तो नहीं कर रहा है? हाँ, तो ये आपका सोचना एकदम सही है।
ठीक है, तो आप बोलो यार किसी ने सोल्यूशन चेंज कर दिया। अब आपने इस बार क्या किया कि आपने बीटा डी ग्लूकोज लिया, उसका मेजर किया और आपने देखा कि यार 19 डिग्री का स्पेसिफिक रोटेशन आ रहा है। क्या आ रहा है? 19 डिग्री का स्पेसिफिक रोटेशन आ रहा है। अब इस कंपाउंड का स्पेसिफिक रोटेशन, इस बार आपने क्या किया कि आप ताला लगा के गए बाहर से कि भाई इस बार तो मैं किसी को छेड़ने नहीं दूंगा, सोल्यूशन चेंज करने नहीं दूंगा। आप थोड़ी देर बाद आते हो, ठीक है, मेजर करते हो स्पेसिफिक रोटेशन को और पता चलता है स्पेसिफिक रोटेशन फिर 52.5 डिग्री हो गया। तो क्या कोई भूत है, प्रेत है, आत्मा है? नहीं, एक फिनोमिना हो रहा है। होता क्या है कि हमने अल्फा डी ग्लूकोज लिया, हाइड्रोलाइज होके वो ओपन चेन स्ट्रक्चर में कंपाउंड हो गया, कन्वर्ट हो गया मतलब, फिर ओपन चेन स्ट्रक्चर से दोबारा पायरानोज स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो गया। पर इस बार हो सकता है ना इक्वल प्रोबेबिलिटी है, वो अल्फा डी ग्लूकोज भी बन सकता है, बीटा डी ग्लूकोज भी बन सकता है। तो ये इंटर कन्वर्जन हमेशा चलता रहता है, चलता रहता है। तो हम फाइनली दोनों जगह से मिलकर एक इक्विलिब्रियम की स्टेट पे पहुंच जाते हैं, जहां पे नेट जो अपना दोनों का आ, क्या बोलते हैं रोटेशन है वो 52.5 डिग्री का हो जाता है। भाई एक 19 डिग्री से रोटेट कर रहा है, एक जितना भी था 112 डिग्री करीब उससे रोटेट कर रहा है। फाइनली इक्विलिब्रियम के बाद नेट रोटेशन जो है वो 52.5 डिग्री का हो जाता है। इस फिनोमिना का एक स्पेसिफिक नाम होता है जहां पे ऑप्टिकल रोटेशन टाइम के साथ चेंज होता है, उसको बोला जाता है म्यूटा रोटेशन। म्यूटेंट होते हैं ना, कोई एक्समैन सीरीज अगर फॉलो करता है तो, ठीक है, तो म्यूटा रोटेशन, वोल्वरिन सबसे हमारा फेमस म्यूटेंट है, है ना, ठीक है। ह्यू जैकमैन साहब भाई एपिक एक्टर है यार, फोड़ देते हैं मतलब। So the change of optical rotation with time, इसको म्यूटा रोटेशन बोला जाता है। चलें आगे, और ये कैसे होता है भाई? Conversion of alpha and beta glucopyranose anomers into an equilibrium mixture of both, जैसा कि मैंने बताया। चलो, म्यूटा रोटेशन कैटलाइज होता है एसिड और बेस से भी, पर ये पानी के अंदर भी हाइड्रोलिसिस के थ्रू हो जाता है, प्योर वाटर के अंदर भी ये हो जाता है। म्यूटा रोटेशन कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है cyclic hemiacetal form of glucose की। तो अगर म्यूटा रोटेशन हो रहा है और हमको थोड़ा बहुत स्लाइट आइडिया है पर थोड़ा कंफ्यूजन था कि यार ये ग्लूकोज है कि नहीं है, म्यूटा रोटेशन चेक करते ही हमारा दिमाग और दिल बोल देगा यही है ग्लूकोज, एकदम प्रूव हो गया है, अग्नि परीक्षा हो गई है ये ग्लूकोज की। आजकल रामायण देख के यही हाल है, ठीक है। तो देखो अगर हम ग्लूकोज के सारे मेजर मेजर रिएक्शंस देखें तो टॉलन और फेलिंग के साथ ही अपना टेस्ट दे देगा, ठीक है, सॉल्ट बना लेगा ग्लूकोनिक एसिड के, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, खासकर जो अपना टॉलन है वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ग्लूकोज, टॉलन और फेलिंग दोनों टेस्ट देता है, ठीक है। शिफ में ये फेल हो ही जाता है, वो मैंने आपको बता ही दिया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एल्डिहाइड इतना भी फ्री नहीं है, पर टॉलन और फेलिंग बहुत रिएक्टिव होते हैं, इतने तो रिएक्टिव होते ही हैं कि वो हेमी एसिटल को ब्रेक करा के और अपना टेस्ट दे दें, ठीक है। तो ये टेस्ट करता है, ऑक्साइम के साथ रिएक्शन हो जाएगा, एचसीएन के साथ रिएक्शन हो जाएगा, HiO4 के साथ ऑक्सीडेशन होके HCHO और 5 फॉर्मिक एसिड के मॉलिक्यूल्स बन जाएंगे, ठीक है। चलें ग्लूकोज की कहानी खत्म करें अपन, बात करेंगे अब फ्रक्टोज की। ऐसा स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पे ये कौन सा ग्रुप है? कीटोन ग्रुप है। क्या है? एक कीटोन ग्रुप है। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज में डिफरेंस क्या है? फंक्शनल ग्रुप का डिफरेंस है, ठीक है।
तो फ्यूरानोज स्ट्रक्चर, फाइव मेंबर रिंग इसका फ्यूरानोज स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। तो ये इसका बीटा फॉर्म है क्योंकि कार्बोनिल वाले कार्बन पर OH ऊपर है, है ना। अल्फा वाला फॉर्म OH कार्बोनिल वाले कार्बन पर नीचे है, तो ये इसका अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरानोस है। क्या नाम है? अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरानोस। चलो बहुत बढ़िया। जितने भी मोनोसेक्राइड्स होते हैं वो रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं, वो सामने वाले को रिड्यूस मार देंगे और म्यूटा रोटेशन शो करते हैं। फ्रक्टोज इज नो डिफरेंट, ठीक है। ये positive Tollens and Fehling test देंगे। क्या देंगे ये? Positive Tollens and Fehling test देते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। मोनोसेक्राइड्स के जनरल रिएक्शन हमने देख लिया, ठीक है, दोनों हो कोई भी, इनके हमने दोनों के जनरल, अ, रिएक्शंस देख लिए, ठीक है ना। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। एसिटाइलेशन दोनों के दोनों करा देंगे। ग्लूकोज का हम एसिटाइलेशन कराएँगे तो जो पांच OH ग्रुप है वहां पे एसिटाइलेशन हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। पेंटा एसिटाइल ग्लूकोज बन गया। रेड फॉस्फोरस HI के साथ रिडक्शन करा दो, सारे के सारे OH गायब हो जाएँगे। आपको चाहे आप ग्लूकोज लो चाहे फ्रक्टोज लो, नॉर्मल हेक्सेन मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? नॉर्मल हेक्सेन। फ्रक्टोज में भी सेम काम होएगा। चलिए बहुत बढ़िया। HCN के साथ कराएँगे तो साइनोहाइड्रिन बन जाएगा, ठीक है। फ्रक्टोज साइनोहाइड्रिन और ग्लूकोज साइनोहाइड्रिन दोनों आपको मिल जाएँगे। सारे रिएक्शंस कॉमन है। ऑक्साइम कराएँगे तो फ्रक्टोज भी रिएक्ट कर लेगा, ग्लूकोज भी रिएक्ट कर लेगा, ये हम पहले ही देख चुके हैं, ठीक है। फ्रक्टोज का हम ऑक्सीडेशन भी करा सकते हैं। फ्रक्टोज का ऑक्सीडेशन कराने के लिए हम टॉलेंस रिएजेंट ले लेते हैं तो ग्लूकोनिक एसिड बन जाता है। क्या बन जाता है? ग्लूकोनिक एसिड बन जाता है। चलिए बहुत बढ़िया। फ्रक्टोज का आप ब्रोमीन वाटर टेस्ट कराएँगे तो रिएक्शन नहीं होगा। सर आपने सारे सारे कॉमन कॉमन तो बता दिए, पर फ्रक्टोज और ग्लूकोज के बीच में हम डिफरेंशिएट कैसे करेंगे? तो आप ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करा लेना तो डिफरेंशिएशन हो जाएगा, क्योंकि ग्लूकोज तो रिएक्शन दे देगा, ये रिएक्शन नहीं देगा। चलिए तो अब मोनोसेक्राइड खत्म, अब फोकस होगा डाइसैकेराइड्स में। डाइसैकेराइड्स में भी फ्रक्टोज और लैक्ट सॉरी सुक्रोज और लैक्टोज, फ्रक्टोज तो मोनोसेक्राइड होता है, इनके ऊपर हम ज्यादा फोकस करने वाले हैं, लैक्टोज और सुक्रोज, ठीक है। तो चालू करते हैं। सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, नेगेटिव टेस्ट देता है for Benedict and Tollens reagent, and osazone four नहीं करते और म्यूटा रोटेशन भी शो नहीं करते। तो सुक्रोज ये सारे काम नहीं करता है। तो देखो मोनोसेक्राइड्स और डाइसैकेराइड्स में इतना डिफरेंस आ चुका है, है ना। इन सब में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होता है जो काफी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है, चाहे वो डाइसैकेराइड्स हो ट्राइसैकेराइड हो, इसकी भी अपन बात कर लेते हैं, है ना। सुक्रोज का अगर हम देखें तो डाइमर होता है ये, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज का, दोनों मॉलिक्यूल कंबाइन हो जाते हैं, ये एक डाइमर होता है, ठीक है। आप खास बात देखेंगे तो देखो ओ सिक्स ओ सिक्स होता है फ्रक्टोज में और किसमें, ग्लूकोज में। यहाँ पे एक ऑक्सीजन कम है दोनों मॉलिक्यूल के ऐड होने के बावजूद भी, क्यों? क्योंकि एक पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। सो ये व्हाइट होता है, क्रिस्टलीन होता है, स्वीट सब्सटेंस होता है जो सॉल्युबल होता है पानी के अंदर, और ये गन्ने से मिलता है। तो जो हम शक्कर खाते हैं that is mostly made up of this compound which is sucrose. किसका बना होता है? हमारी शक्कर सुक्रोज की बनी होती है। तो प्रणाम कर लेते हैं अपन सुक्रोज को, क्योंकि जीवन में मिठास है सुक्रोज से, ठीक है। ये रहे आपके शुगर क्यूब्स, ज्यादा पानी मुंह में नहीं आना चाहिए। सुक्रोज का स्ट्रक्चर कैसा होता है? ऐसा होता है। इसको बोला जाता है ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ठीक है। और क्या खास बात है, ये अपना अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज है, ये बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरानोस है। इन दोनों रिंग को जोड़ के एक आ, हमारा मॉलिक्यूल बना है जिसको हम बोलते हैं सुक्रोज। क्या बोला जाता है? सुक्रोज बोला जाता है। ये नॉन रिड्यूसिंग है, यहाँ पे रिडक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो चलो अब इसका हाइड्रोलिसिस करा देते हैं भाई। जब हम इसका हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो ये plus fifty two point seven degree Celsius है, माइनस नहीं है। So this is the dextro isomer, ठीक है, जो अल्फा डी ग्लूकोज होता है हमारा। और हमको एक लीवो आइसोमर मिलता है डी फ्रक्टोज, ठीक है, बीटा डी, जो minus ninety two point seven levo rotatory होता है, एंड ये खुद से डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। क्या होता है ये? डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है। तो हमारे ये दोनों कंपाउंड्स बन गए, है ना। अब खास बात आप क्या देख रहे हो कि ग्लूकोज तो प्लस में कम घुमाएगा, फ्रक्टोज माइनस में ज्यादा घुमा देगा। तो इसको क्या बोला जाता है? इन्वर्जन बोला जाता है। क्या बोला जाता है इस रिएक्शन को? इन्वर्जन बोला जाता है, क्योंकि पहले नेट नेट पॉजिटिव रोटेशन था, अब नेट नेट नेगेटिव रोटेशन हो गया है, तो साइन ऑफ रोटेशन में चेंज हो गया है, वो इन्वर्ट हो चुका है, इसलिए इसको इन्वर्ट रिएक्शन या इन्वर्ट शुगर, इन्वर्जन रिएक्शन या इन्वर्ट शुगर भी बोला जाता है, या इन्वर्ट केन रिएक्शन भी बोला जाता है। बहुत सारे नाम है, है ना। So mixture is levorotatory net, क्योंकि 50% ये बनाए, 50% ये बनाए, तो नेट मिक्सचर लेवोरोटेटरी हो जाएगा, ठीक है। Thus, hydrolysis of sucrose brings about a change in the sign of rotation from dextro to levo, and such a change, इसको हम बोलते हैं इन्वर्जन ऑफ शुगर। और मिक्सचर को इन्वर्ट शुगर बोला जाता है। उल्टी शुगर हो गई, पहले सीधी थी अब उल्टी हो गई, तो इन्वर्ट हो गई। जैसे ये एरो पहले ऊपर था, इन्वर्ट होके नीचे हो गया, तो इन्वर्जन हो गया, ठीक है। समझ में आया बात? तो inversion of cane sugar may also be done. एक एंजाइम होता है इन्वर्टेज, जो यीस्ट में भी पाया जाता है। किस में पाया जाता है? यीस्ट, जो अपना एक मॉलिक, इसको मॉलिक्यूल तो नहीं बोलेंगे, एक एनिमल टाइप इसको मान लो, बैक्टीरिया फंगस मान लो इसको, तो ये इसमें भी पाया जाता है इन्वर्टेज करके एंजाइम। तो वो एंजाइम का भी यही काम होता है। क्या काम होता है? सुक्रोज को फ्रक्टोज और ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में तोड़ देना। तो अपना यीस्ट भी ये काम कर सकता है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है क्योंकि इसमें स्टेबल एसिटल लिंकेज है। बहुत बढ़िया। म्यूटा रोटेशन शो नहीं करता है, ये हम देख चुके हैं। नेक्स्ट कंपाउंड अपना आता है माल्टोज, ठीक है, इसको भी देखते हैं। ये देखो, अब सारी चीजें हम सेम चीज पे फोकस करने वाले हैं। हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो क्या बनेगा, क्या ये रिड्यूसिंग है या नहीं है, इसको म्यूटा रोटेशन शो करेगा नहीं करेगा, वही सेम चार पांच चार पांच प्रॉपर्टीज है। तो अपने दिमाग में पैटर्न बनाते जाना तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। चालू करते हैं, चलो मेल्टोस को देखते हैं, है ना।
तो ये जो अपना माल्टोज होता है ना, ये डाइमर होता है अल्फा डी ग्लूकोज का, और हम स्टार्च से इसको बनाते हैं। स्टार्च से कैसे बनाया जाता है भाई? इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस किया जाता है। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कर देंगे तो अल्फा डी ग्लूकोज बन जाएगा, पार्शियल हाइड्रोलिसिस करेंगे तो अल्फा डी ग्लूकोज का डाइमर बनेगा जिसको हम बोलेंगे माल्टोज। माल्टोज क्यों? क्योंकि एक एंजाइम होता है डायस्टेस, और डायस्टेस हमको कहां से मिलता है? माल्ट से। और माल्ट क्या होता है? स्प्राउटेड बार्ले सीड्स। तो माल्ट से, जहां से इसको कन्वर्ट करने का, स्टार्च से माल्टोज बनाने का हमको माल्ट के यहां से एंजाइम मिलता है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा? माल्टोज पड़ गया। ठीक है, तो डाइमर होता है अल्फा डी ग्लूकोज का, बार्ले सीड्स में से जो मिलता है एंजाइम डायस्टेस, वहां से इसको बनाया जाता है उसकी हेल्प से। ठीक है, तो स्टार्च का जब हम पार्शियल हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो डायस्टेस की मदद से, इस एंजाइम की मदद से हम इसको माल्टोज में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ये इसका ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है। ठीक है ना, तो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ये नॉन रिड्यूसिंग ग्लूकोज यूनिट है और ये रिड्यूसिंग ग्लूकोज यूनिट है। सर ये रिड्यूसिंग ग्लूकोज यूनिट क्यों है? क्योंकि अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे सो दिस इज हेमी एसिटल, जहां पे भी हेमी एसिटल लिंकेज होगा वो रिड्यूस हो जाएगा, टॉलेन और फेलिंग टेस्ट दे देगा। तो इंपॉर्टेंट बात क्या है, सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, माल्टोज रिड्यूसिंग होता है। Sucrose is non reducing, maltose is reducing. ये सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। और माल्टोज रिड्यूसिंग क्यों होता है? हेमी एसिटल लिंकेज के कारण रिड्यूसिंग होता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। इसको हैवर्थ प्रोजेक्शन फॉर्मूला भी बोला जाता है अल्फा डी माल्टोज पे, जो अपने हैवर्थ थे, इन्होंने बायोमोलिक्यूल्स पे जबरदस्त तरीके से काम किया, पीछे पड़े हुए थे एकदम बायोमोलिक्यूल्स के, काफी अच्छा कंट्रीब्यूशन है इनका। तो जब हम हाइड्रोलिसिस कराते हैं एक मोल ऑफ माल्टोज का, तो हमको दो मोल ऑफ डी ग्लूकोज मिलते हैं। माल्टोज रिड्यूसिंग शुगर है जैसा कि हमने देखा, तो टॉलेन और फेलिंग दोनों को कर देगा। दोनों ग्लूकोज यूनिट पायरानोज फॉर्म में ही प्रेजेंट है जैसा आपने स्ट्रक्चर में देखा। C one of one glucose unit linked होता है दूसरे के सी फोर से, है ना। अच्छा, अब सी वन सी फोर कैसे डिसाइड करते हैं? सी वन हमेशा कार्बोनिल कार्बन वाले कार्बन को जाता है, ठीक है, कार्बोनिल वाला कार्बन सी वन कहलाता है। भाई जो फंक्शनल ग्रुप है, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के बेसिक्स है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं लैक्टोज की। दूध तो आपने पिया ही होगा, इसको मिल्क शुगर भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये मिल्क में हमको मिलता है। किसमें मिलता है? दूध में। आजकल वैसे अमूल वगैरह के ऐड बहुत चल रहे हैं, दूध में हमको ये मिलता है, इसलिए इसको मिल्क शुगर बोला जाता है, ठीक है। लैक्टोज को जब हाइड्रोलिसिस कराते हैं डाइल्यूट एसिड या लैक्टेस एंजाइम के कारण, देखो इन सब के नाम है ना मोस्टली इनके एंजाइम से मिलते हैं, एंजाइम इनको कन्वर्ट करने के काम आता है, बनाने के काम आता है। तो हमको इक्विमोलर मिक्सचर मिलता है डी ग्लूकोज और डी गैलेक्टोज का। किसका मिलता है? डी ग्लूकोज और डी गैलेक्टोज का, ठीक है। तो ये एक रिड्यूसिंग शुगर होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है ना। सुक्रोज रिड्यूसिंग नहीं होता, ठीक है, है ना।
माल्टोज रिड्यूसिंग होता है और लैक्टोज भी रिड्यूसिंग होता है। It is a reducing sugar. Mutarotation भी करता है भाई, म्यूटा रोटेशन भी करता है, रिड्यूस भी होता है, रिड्यूस होता है तो टॉलेन और फेलिंग सॉल्यूशन के साथ तो रिएक्शन कर लेगा, ठीक है। तो ये लैक्टोज के बारे में इंपॉर्टेंट बात थी। इसका इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर होता है और अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो हमको एक हेमी एसिटल लिंकेज मिलेगा, जिसके कारण अपना जो भाई है वो क्या करेगा, अपना जो भाई साहब है वो रिएक्शन कर लेंगे। रिएक्शन कर लेंगे तो ये जो रिंग है ये ओपन चेन कंपाउंड के साथ इक्विलिब्रियम में रहेगी। ओपन चेन कंपाउंड के साथ अगर इक्विलिब्रियम में रहेगी तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता रहेगा। कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता रहेगा तो क्या होगा कि भाई आपने एक पर्टिकुलर कंपाउंड डाला, ठीक है, जैसे ही पानी में डाले हाइड्रोलिसिस हुआ, हाइड्रोलिसिस होने के बाद कंपाउंड ओपन चेन कंपाउंड में बना, तो फिर अल्फा फॉर्म भी बन सकता है, बीटा फॉर्म भी बन सकता है, तो एक इक्विलिब्रियम आ जाएगा, तो म्यूटा रोटेशन शो होगा। म्यूटा रोटेशन कब शो होगा? जब रिड्यूसिंग शुगर होगी, ठीक है, आ रही बात समझ में? क्योंकि नॉन रिड्यूसिंग शुगर हाइड्रोलिसिस में अपना फॉर्म चेंज करता ही नहीं है, एक फिक्स्ड फॉर्म में रहता है। तो म्यूटा रोटेशन मतलब टाइम के साथ रोटेशन चेंज होना, ये तो पॉसिबिलिटी ही नहीं बचती है, ठीक है। सो, ये गैलेक्टोज यूनिट है नॉन रिड्यूसिंग हाफ, ये ग्लूकोज यूनिट है जिस जो कि अपना रिड्यूसिंग हाफ है, ठीक है ना। स्टार्च अमाइलम, अब हम पॉलीसैकेराइड्स पे आ गए, ये क्या है? पॉलीसैकेराइड्स है, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ एन हजार से सॉरी सौ से तीन हजार के बीच में होती है, पर ये सोर्स टू सोर्स वेरी करती है। जैसे किसी में 500 भी मिल सकता है, किसी में 1500 भी मिल सकता है, किसी में 2500 यूनिट्स भी मिल सकते हैं। जनरल जो हम जिसको स्टार्च बोलते हैं वो 100 से 3000 के बीच में वैल्यू रखता है। मेजरली अपने को कहां मिलता है? मेजरली अपने को मिलता है भाई, ये चीफ फूड रिजर्व मटेरियल होता है, या फिर स्टोरेज पॉलीसैकेराइड भी इसको बोलते हैं प्लांट्स के अंदर। और ये मेनली बनाया जाता है seeds, roots, wheat, maize, rice, potatoes, barley, banana और सोरगम में, ठीक है। फोटोसिंथेसिस से क्या बनता है? स्टार्च बनता है। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? प्लांट्स इसको फोटोसिंथेसिस के दौरान बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। हमारा जो मेनली खाना होता है उसमें स्टार्च प्रेजेंट होता है। देखो हम चावल, गेहूं, पटैटो ये कितना फ्रीक्वेंटली खाते हैं, बनाना, और सब में क्या होता है? स्टार्च होता है, ठीक है। स्टार्च कंसिस्ट ऑफ दो फ्रैक्शन, दो फ्रैक्शन इसमें होते हैं, है ना। और आ, क्या क्या होते हैं भाई उसका नाम? पहला तो होता है अमाइलोज। दो सेक्शन में से एक सेक्शन का नाम होता है अमाइलोज, जो आयोडीन के साथ ब्लू कलर देता है। ये बहुत एक फेमस एक्सपेरिमेंट भी है, आपने लैब में भी किया होगा। टिंचर आयोडीन करके एक हमारे पास सोल्यूशन आता है, जब उसको स्टार्च में डालते हैं तो वो पूरा ब्लू कलर का हो जाता है, स्टार्च का जो पेपर आता है। बहुत फेमस एक्सपेरिमेंट है, है ना। तो ये जो ब्लू कलर है ये एक इंक्लूजन कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स बनता है स्टार्च के मॉलिक्यूल और आयोडीन के बीच में, जिसके कारण उस कंपाउंड का कलर क्या हो जाता है? ब्लू। तो स्टार्च के दो फ्रैक्शन हुए, पहला फ्रैक्शन होता है अमाइलोज और जो दूसरा फ्रैक्शन होता है वो होता है अमाइलोपेक्टिन। क्या होता है? अमाइलोपेक्टिन। अमाइलोपेक्टिन की क्या खास बात है भाई? ये वाटर में इंसॉल्युबल है और स्टेबल है हाइड्रोलिसिस की तरफ, ठीक है।
माल्टोस नहीं बनता इससे, क्योंकि ये हाइड्रोलिसिस में नहीं जाता और माल्टोस नहीं बनाता, है ना। डायस्टेस मतलब बेसिकली इस पे कोई इफेक्ट नहीं डाल पाता। जो अपना एंजाइम है ना डायस्टेस, जिससे माल्टोस बनता है, मैंने आपको क्या बनाया था कि माल्टोस बनाने के लिए हम पार्शियल हाइड्रोलिसिस कराते हैं स्टार्च का। तो स्टार्च के दो फ्रैक्शन होते हैं, एक तो अमाइलोस, उससे माल्टोस बन जाता है, और दूसरा अमाइलोपेक्टिन। अमाइलोपेक्टिन से आप डायस्टेस के साथ रिएक्शन करवा भी लेंगे, उसकी प्रेजेंस में रिएक्शन करवा भी लेंगे, तो भी माल्टोस नहीं बनेगा, ठीक है। और ये डी ग्लूकोज में भी नहीं जाता डाइल्यूट एसिड्स के साथ हाइड्रोलिसिस करके, है ना। चले, ठीक है, मतलब ये रेजिस्टेंट है। अब आप जबरदस्ती कुछ दूसरा काम करके इसको माल्टोस तक लेके जाओगे तो चला जाएगा। किसके तरफ रेजिस्टेंट है ये? डाइल्यूट एसिड से डी ग्लूकोज बनाने के लिए और डायस्टेस से माल्टोज बनाने के लिए। दूसरे तरीके से माल्टोज बनाया जा सकता है, है ना। चलिए, बहुत बढ़िया। अल्फा अमाइलोज कंसिस्ट करता है एक अनब्रांच चेन जिसका मॉलिक्यूलर वेट बिटवीन 10,000 एंड, ये कितना बड़ा नंबर है, 10 लाख, 10 लाख, 10 लाख, ठीक है। मेरे को इसमें बागबान में एक सीन आता है जिसमें 10 लाख रुपए उसको मिलते हैं, तो भाई ऐसा बोलते हैं वो कि फील आ जाती है। The value of N depends on the source and treatment of alpha amylose, ठीक है, ट्रीटमेंट ऑफ अल्फा अमाइलोज। यही बागबान कहाँ से याद आ गई, ये कल्ट मूवी है, तो जब हम कॉलेज में थे ना तो ऐसे देख लेते थे कुछ कुछ कल्ट मूवी है, जैसे गुंडा और, अ, ये बागबान थी। ट्रेडिशनली फर्स्ट ईयर में सारे बच्चे आईआईटी बॉम्बे में देखते हैं, ठीक है, चला आ रहा है इतने सालों से। तो, अ, अल्फा अमाइलोज का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो 10,000 से 10 लाख के बीच में कुछ होता है, ठीक है। चलिए, तो ये अपना ऐसा कुछ दिखता है, अनब्रांच्ड चेन है। ब्रांचेस दिख रही है क्या? ब्रांच कैसा होता है, जैसे एक चेन ये है, नीचे से दूसरी चेन कनेक्ट होके ऐसे हो गई, फिर नीचे से तीसरी चेन कनेक्ट होके कुछ ऐसी हो गई, तो यहाँ पे इसको बोलते हैं ब्रांचिंग। पर यहाँ पे ब्रांचिंग नहीं है, ये एक स्ट्रेट चेन कंपाउंड है, सीधा का सीधा चलता जा रहा है बिना किसी ब्रांचिंग के, ठीक है। आया समझ में? अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज यहाँ पे मेन इसका कॉन्स्टिट्यूएंट कंपाउंड होता है। चलिए, बहुत बढ़िया। स्टार्च को जब हम हाइड्रोलाइज कराते हैं तो हमारे को पहले तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस के कारण अलग अलग एंडाइज, जैसे मान लो 1000 का था तो पहले ये 300 में भी कन्वर्ट हो सकता है, 500 में भी ब्रेकडाउन हो सकता है, 700 में भी ब्रेकडाउन हो सकता है। फिर आप और हाइड्रोलिसिस कराते हो, 700 को हटाओ, तो ये फाइनली किस में कन्वर्ट होता है, माल्टोस में। फिर आप इसका और हाइड्रोलिसिस करा लो तो क्या बना देगा, ग्लूकोज। क्या बना देगा, ग्लूकोज। तो पहले थोड़ा सा हाइड्रोलिसिस होता है और छोटा होता है, कंपाउंड ब्रेकडाउन होता है, और हाइड्रोलिसिस कराओगे तो और ब्रेकडाउन, फाइनली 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 जाके ये एक मोनोसेकेराइड पे पहुंच गया। और मोनोसेकेराइड की डेफिनेशन क्या होती है, जो हाइड्रोलिसिस पे फर्दर ब्रेकडाउन नहीं होते, ठीक है।
जो दूसरा वाला ये अपना अमाइलोज है, ये देखो इस तरह से दिखता है। अगर हम इसको एक अपने जो नॉर्मल हेक्सेन की रिंग है पायरानोज वाली, उसकी तरह से देखें तो अमाइलोज ऐसा दिखता है। यहाँ पे कोई भी ब्रांचिंग नहीं है, ये ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है पर ब्रांचिंग नहीं है, ठीक है। अमाइलोपेक्टिन को अगर हम देखें, अमाइलोपेक्टिन को अगर हम देखें तो अमाइलोपेक्टिन में आप देखोगे कि यहाँ पे ब्रांचिंग हो रही है। क्या हो रही है? ब्रांचिंग हो रही है, एकदम सीधा सीधा नहीं है, ये रही एक ब्रांच, तो ऐसे और ब्रांच हो जाती है, तो कुछ कुछ इसमें छोटी मोटी ब्रांचिंग चलती रहती है, ठीक है। चलिए, तो वन सिक्स ग्लाइकोसिडिक लिंकेज यहाँ पे है। क्या है? एक वन सिक्स ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, किसमें? अमाइलोपेक्टिन में, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। ग्लाइकोजन नेक्स्ट पॉलीसैकेराइड जो हमको देखना है, ग्लाइकोजन फाइंड किया जाता है नियरली जितने भी एनिमल सेल्स हैं सब में, लिवर में मेनली, तो हमारे भी लिवर में बहुत सारा ग्लाइकोजन होता है, आपने सुना होगा डेफिनेटली, है ना। इस तरह से ऐसा कुछ दिखता है ये अपना ग्लाइकोजन भाई, ठीक है। ये रिजर्व कार्बोहाइड्रेट होता है एनिमल्स का, तो इसको एनिमल स्टार्च भी बोला जाता है। देखो प्लांट अपना रिजर्व फूड स्टार्च बना के स्टोर करते हैं, अपन अपना रिजर्व फूड ग्लाइकोजन बना के, कार्बोहाइड्रेट हम ग्लाइकोजन के फॉर्म में रिजर्व करते हैं, है ना। तो प्लांट ने कार्बोहाइड्रेट बचाने के लिए स्टार्च बनाया, एनिमल्स ग्लाइकोजन को उस तरह से सिंथेसाइज करते हैं, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया। ग्लाइकोजन व्हाइट पाउडर होता है, पानी में सॉल्यूबल होता है, और एक बार सॉल्यूबल होने के बाद अगर हम इसका आयोडीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो ये एक पर्पलिश रेड कलर देता है। कैसा कलर देता है? एक पर्पल रेड कलर देता है, ठीक है ना। हाइड्रोलिसिस पे जब हम इसका डाइल्यूट एसिड के साथ हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हमको डी ग्लूकोज मिल जाता है। क्या मिल जाता है? डी ग्लूकोज मिल जाता है। चलिए ऑसम है। ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर अमाइलोपेक्टिन के जैसा होता है कि सिर्फ एक डिफरेंस होता है कि इसमें क्रॉस लिंकिंग और ज्यादा होती है। अमाइलोपेक्टिन में अगर मान लो एक्स है तो क्रॉस लिंकिंग अगर एक्स है तो फिर हमारा जो ग्लाइकोजन है उसमें क्रॉस लिंकिंग एक्स से ज्यादा होगी, ठीक है। अगला मॉलिक्यूल देखते हैं, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज वगैरह जनरली कहां पे होता है? ये कपड़े में, वुड में, और भी काफी जगह पे ये अपना सेल्यूलोज पाया जाता है। सेल्यूलोज एक कलरलेस सॉलिड होता है जो कि पानी में इनसॉल्युबल है और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में भी इनसॉल्युबल है। अगर आपको इसको कराना ही है कि भाई मैं तो सॉल्युबल बना के मानूंगा, तो आपको अमोनिकल क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा? अमोनिकल क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड, जिसको हम श्वीजर्स रिएजेंट भी बोलते हैं, या फिर कॉन्सेंट्रेटेड एचसीएल लेना पड़ेगा। सेल्यूलोज एक रेगुलर पॉलीमर होता है डी ग्लूकोपायरानोज का, ठीक है, जिसमें बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होते हैं। क्या होते हैं? बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होते हैं। ये एक स्ट्रेट चेन पॉलीमर है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो सेल्यूलोज और स्टार्च अपने स्ट्रेट चेन पॉलीमर होते हैं। स्टार्च के भी जो पहला कंपोनेंट है अमाइलोज, वो स्ट्रेट चेन अपना पॉलीमर होता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया।
बस ये बीटा डी ग्लूकोपायरोनोज ये ऐसे आगे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है, बहुत लंबे चौड़े मॉलिक्यूल्स में स्ट्रेच होता जाएगा। एन की वैल्यू काफी हजारों की संख्या तक भी पहुँच जाती है सेल्यूलोज के अंदर, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट की अगर हम टेस्ट की बात करें कि भाई कोई हमको कंपाउंड दे दे तो हम कैसे पहचानेंगे कार्बोहाइड्रेट, दो कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट होते हैं कि जब हम इसको एक ड्राई टेस्ट ट्यूब में हीट करते हैं तो ये भाई मेल्ट हो जाता है, फिर ब्राउन टर्न हो जाता है और फाइनली काला हो जाता है। जैसे जैसे आप हीट करते जाओगे पहले तो मेल्ट होगा, ठीक है, फिर ब्राउन हो जाएगा और फिर क्या हो जाएगा, काला। तो हमारे को एक कैरेक्टरिस्टिक स्मेल आएगी बर्निंग शुगर की। कभी आप शक्कर को डायरेक्टली जब उसको पकाते हैं ना हम शक्कर को, यार एक बार बताओ किस किस ने अपने घर पे मिठाई बनती हुई देखी है? तो सबसे पहले जब मिठाई बनाते हैं तो शक्कर की चाशनी बनाई जाती है, उसको गर्म किया जाता है, वो शानदार सी स्मेल आती है, मेरे को तो बहुत पसंद है। तो पहले तो शक्कर वाइट होती है, तो वो जो चाशनी होती है वो भी वाइट होती है। धीरे धीरे जब उसको पकाना शुरू करते हैं तो वो ब्राउन हो जाती है। अब आप जलाई दोगे उसको तो वो काली हो जाएगी। तो ये कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि जब आप इसको लिटिल कॉन्सेंट्रेटेड, छोटा अमाउंट लोगे आप कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 का, तो एक काला काला कार्बन की परत जम जाती है। आ, कभी आप मोमबत्ती जलाते हो या फिर कपूर जलाते हैं जब हम, तो उसके ऊपर हम वो रख देते हैं एक चाइना डिश, पेट्री डिश या कुछ कागज, कागज तो मत रखना जल जाएगा, कुछ आप मेटल की डिश रख देते हो तो वहां पे काला काला रेसिड्यू जमा हो जाता है जो कार्बन होता है। सिमिलरली कार्बोहाइड्रेट के केस में भी यही होता है। तो ये इसके दो कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट हैं। क्या है दो इसके कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट हैं, ठीक है। ठीक है, तो बात करेंगे हम अमीनो एसिड एंड प्रोटीन्स की। सो बायफंक्शनल कंपाउंड होते हैं ये। बायफंक्शनल मतलब दो फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे होने वाले हैं। कौन कौन से होते हैं? एमीन्स होते हैं एंड एसिड होता है, carboxylic acid COOH group. So हमारे पास COOH group है एंड NH2 है, इसीलिए बोला जाता है amino acid. Amino for amine, acid for acid, ठीक है। तो जैसे ये एक एग्जांपल है, है ना, यहाँ पे ये अपना अमीन वाला पार्ट है जो व्हाइट में मैंने बनाया है, सर्कल क्या है, और जो ब्लू में किया है वो अपना एसिड वाला पार्ट है, ठीक है। चलिए, अमीन ग्रुप, ये अपना नॉर्मल कार्बन वाला ग्रुप, साइड चेंज इसको बोला जाता है, और ये अपना कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। बहुत बढ़िया, चलो आगे चलते हैं। 20 अमीनो एसिड होते हैं जो कि प्रोटीन्स में कॉमनली फाउंड होते हैं और ये स्टैंडर्ड अमीनो एसिड है। पूरी लिस्ट आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगी। यहां पे मैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो वाले बताने वाला हूं, ठीक है ना। सारे अल्फा अमीनो एसिड्स होते हैं। अल्फा मतलब ये COOH है तो ये अल्फा कार्बन है, अल्फा कार्बन पे NH2 जुड़ा हुआ है, इसलिए अल्फा अमीनो एसिड बोला जाता है, ठीक है। इन भाई साहब का नाम भी अभी हम जानेंगे कि ये कौन है। जब हम इस आर ग्रुप को डिफाइन कर देते हैं तो अलग अलग नाम होता जाता है। तो ये अमीनो एसिड है, ठीक है। तो सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपन देख लेते हैं। ज्यादातर वन डिग्री अमीनो ग्रुप होते हैं, सिर्फ एक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है, वो टू डिग्री अमीनो होता है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है प्रोलीन और इसको ब्रैकेट में कैपिटल पी से डिनोट किया जाता है। अल्फा इमीनो एसिड, यहाँ पे जो नाइट्रोजन है ये टू डिग्री है इंस्टेड ऑफ वन डिग्री, ठीक है। और क्या बाकी बाकी इंपॉर्टेंट होता है? ये अपना ग्लाइसिन होता है जी, ये एलेनिन होता है, ये टू मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है ये? दो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपको कंठस्थ करना है, ये आपको याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है इसको याद करना। इसकी खास बात, ये कायरल नहीं है, ये कायरल नहीं है तो इसके आगे अपन एक ए लगा देते हैं तो ये ए कायरल है क्योंकि यहाँ पे कायरल सेंटर नहीं है। बाकी सारे अमीनो एसिड्स कायरल कंपाउंड्स होते हैं इस ग्लाइसिन को छोड़ के। देखो ये कायरल है, ठीक है, यहाँ पे कायरल सेंटर है और एक ही है, तो ये प्लस में भी एग्जिस्ट करेगा, माइनस में भी एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। फिनाइल एलेनिन, यहाँ पे हमने एक एच हटा के पीएच लगा दिया तो ये बन गया फिनाइल एलेनिन, है ना। ये अपना सिस्टीन है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे सल्फर के साथ लिंकेज है, तो ये भी अपने को याद होना चाहिए। जितने भी मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूं वो आपको अपनी कॉपी में लिखना है, इंपॉर्टेंट है, याद करना है, ठीक है। जितने अमीनो एसिड्स होते हैं वो कायरल होते हैं, एटलीस्ट वन कायरल एटम, ये मैंने आपको बता ही दिया ग्लाइसिन के अलावा। चलिए बहुत बढ़िया। अब भाई इनमें भी वो डी और एल नोमेनक्लेचर तो काम करता ही है, ठीक है। NH2 ग्रुप राइट में होगा तो डी, NH2 ग्रुप लेफ्ट में होगा तो एल। चलो, क्लासिफिकेशन ऑफ अमीनो एसिड्स तीन तरीके से होता है। पहला अकरेंस के बेसिस पर, दूसरा रिक्वायरमेंट और तीसरा केमिकल नेचर। अकरेंस के बेसिस पर अगर ये नेचुरली अकरिंग है, प्लांट्स में एनिमल्स में पाए जाते हैं तो नेचुरल, हम बना रहे हैं इसको सिंथेटिकली तो सिंथेटिक। रिक्वायरमेंट के बेसिस पर एसेंशियल, एसेंशियल वो जो हमारी बॉडी प्रोड्यूस नहीं कर सकती, उसको हमको बाहर से इंटेक करना पड़ता है। नॉन एसेंशियल वो जो हमारी बॉडी प्रोड्यूस कर सकती है और इतना प्रोड्यूस कर सकती है जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है। सेमी एसेंशियल वो वाले होते हैं जो हमारी बॉडी प्रोड्यूस तो करती है पर हमारी रिक्वायरमेंट के जितना प्रोड्यूस नहीं कर पाती है, ठीक है। तो हमको बाहर से आर्टिफिशियली इंटेक भी करना पड़ता है, तो इसे बोलते हैं सेमी एसेंशियल। केमिकल नेचर के बेसिस पर भाई न्यूट्रल हो सकते हैं, एसिडिक हो सकते हैं, बेसिक हो सकते हैं। अगर COOH ग्रुप ज्यादा है किसके कंपैरिजन में, NH2 के कंपैरिजन में, तो एसिडिक हो जाएगा। NH2 ग्रुप ज्यादा है COH ग्रुप के कंपैरिजन में तो बेसिक हो जाएगा, ठीक है। अमीनो एसिड को वही प्रिपेयर कैसे किया जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे कॉमनली अकरिंग मेथड है, इसको हम ऑलरेडी जानते हैं, गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस, ये हम ऑलरेडी एक बार कर चुके हैं। तो होता क्या है, हमारे पास ये सॉल्ट होता है, ये इस पे अटैक करके यहाँ पे क्या जोड़ लेगा अपने साथ, यहाँ पे मतलब इस पे इस कार्बन पर अटैक करके Cl बाहर हो जाएगा SN2 के मैकेनिज्म के थ्रू, और अपना ये वाला कंपाउंड बन जाएगा, यहाँ पे ये वाला ग्रुप जुड़ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम इसको HCl H2 के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो होगा क्या कि ये ग्रुप यहां से बाहर और ये सब भी यहां से बाहर बनके फाइनली अपने पास N3H CH2COOH बन जाएगा। वैसे यहाँ पे एक प्लस चार्ज आएगा, है ना, क्योंकि एसिडिक मीडियम है तो ये प्लस चार्ज लेके रखेगा। आप इसके प्लस चार्ज को हटा दो तो फाइनली आपके पास जो आपका ये अमीनो एसिड है वो बन गया। क्या बन गया? आपका जो अमीनो एसिड है ग्लाइसिन, वो बन गया। ठीक है, तो ये Gabriel phthalimide synthesis important process है। आप एमिनेशन करा सकते हो अल्फा हेलो एसिड का, याद है हमने हेलवार्ड वोलेंस्की जेल रिएक्शन करा के एच वी जेड रिएक्शन करवा के अल्फा हेलो एसिड बनाए थे। ठीक है, एच वी जेड रिएक्शन कराया था अपन ने बी आर टू फॉस्फोरस के साथ। ठीक है, तो इससे होता क्या है कि अल्फा पोजीशन पे एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो जाता है और हेलोजन लग जाता है, तो हाइड्रोजन रिप्लेस होकर हेलोजन लगा। अब आप एक्सेस में अमोनिया ले लो, एक्सेस में आप अमोनिया लोगे तो इसको बार बार धक्का मार मार के मार मार के बी आर को बाहर निकाल दिया जाएगा और ये खुद यहाँ पे आके बैठ जाएगा। क्या बन गया? एलेनिन बन गया। क्या बन गया? एलेनिन बन गया। ठीक है, चलिए अमीनो एसिड की अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें तो अमीनो एसिड को हम ऐसा दिखाते हैं कि यार जैसे हमारे पास बीच में ऐसा हम कुछ दिखाते हैं कि ये एन एच टू है, ये आर है, ये सी ओ ओ एच है। अब ये एक नॉन आयनिक कंपाउंड है, तो यार इसको आराम से ये वॉलेटाइल होना चाहिए, मतलब थोड़ा सा अपन ने इसको हीट किया तो ये उड़ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत strong electrostatic force of attraction नहीं लग रहे, पर होता इसका एकदम उल्टा है। ठीक है, जैसे अभी आपको एक एक करके प्रॉपर्टी बताता हूं। अमीनो कार्बोक्सिलिक एसिड के कॉन्ट्रास्ट में अमीनो एसिड नॉन वॉलेटाइल होते हैं। अभी तो मैंने आपको बोला कि इसका ये न्यूट्रल वाला स्ट्रक्चर देख के हमको ऐसा लगता है कि यार ये आराम से वॉलेटाइल होगा, थोड़ी सी आग लगाई और उड़ जाएगा, पर ऐसा नहीं होता। ठीक है, ऊपर से ये सॉलिड होता है। आपको पता है कि यार जनरली सॉलिड वही कंपाउंड होते हैं जिसमें या तो बहुत लंबी चौड़ी बॉन्डिंग हो रखी हो, बहुत थ्री डी में बॉन्डिंग हो रखी हो, है ना। कैसे, जैसे डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, फुलरीन हो गया, इनमें बहुत लंबी चौड़ी कोवेलेंट बॉन्डिंग होती रहती है, वो यहाँ पे हो नहीं सकती। दूसरे कंपाउंड कौन से सॉलिड होते हैं? जिनमें आयनिक बॉन्ड्स होते हैं, जो आयनिक होते हैं। इसका मतलब ये क्रिस्टलीन है, तो कहीं ना कहीं इशारा है कि यहाँ पे आयनिक बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं। ठीक है, तो बहुत हाई टेम्परेचर पे डिकम्पोजिशन होता है, ये पहली चीज। ये इनसॉल्युबल है नॉन पोलर सॉल्वेंट में, जैसे पेट्रोलियम, ईथर, बेंजाइन, बेंजीन, और सॉल्युबल है वाटर में बहुत ज्यादा, मतलब हाई डायपोल मोमेंट होगा इनका, हाईली पोलर होंगे ये। क्या होंगे? Highly polar. तो अगर मान लो मैं सी ओ एच ग्रुप को और एन एच टू ग्रुप को देखूं तो यहां पे क्या हो रहा है, एक डायपोल मोमेंट इधर, एक इधर, और इधर एक सी के साथ एन एच टू जुड़ा है तो एक नीचे, तो यहां पे वीक फोर्स लगेंगे, वीक फोर्स है ये, ज्यादा स्ट्रांग नहीं है क्योंकि डायपोल एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये बहुत हाईली पोलर नहीं होगा। पर ऐसा पाया ही नहीं जाता, ये तो बहुत हाईली पोलर है तभी तो जाके पानी में सॉल्युबल है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक के रूल से। ठीक है, तो ये भी एक दिक्कत हो गई। एक्वा सॉल्यूशन ऐसे बिहेव करते हैं जैसे बहुत डायपोल मोमेंट हाई हो, है ना। तो फाइनली एक चीज रियलाइज हो जाती है कि जो स्ट्रक्चर हम सोच रहे हैं वैसा नहीं है, कुछ और है। एक और बहुत बड़ा प्रूफ कि न्यूट्रल स्ट्रक्चर नहीं है, तो इनका जो एसिडिटी और बेसिसिटी कांस्टेंट होता है ना वो बहुत लो होता है। देखो COOH अगर होता COH के फॉर्म में तो एसिडिक स्ट्रेंथ काफी अच्छी होती, COH की तो Ka वैल्यू ठीक ठाक होती है, सिमिलरली NH2 की Kb वैल्यू भी बहुत ठीक ठाक होती है। पर जब हम इनकी वैल्यूज को नापते हैं, ग्लाइसिन के अगर वैल्यूज को नापें तो K 10 की पावर माइनस टेन के ऑर्डर का होता है और Kb 10 की पावर माइनस ट्वेल्व का ऑर्डर होता है। अगर इसमें COOH ग्रुप और NH2 ग्रुप प्रेजेंट होते फ्रीली तो फिर 10 की पावर माइनस फाइव के अराउंड का Ka होना चाहिए था और 10 की पावर माइनस फोर के अराउंड का Kb होना चाहिए था, पर ऐसा नहीं होता। तो सारी जुगाड़बाजी तिकड़मबाजी करके एक्सपेरिमेंट्स रन करके ये समझ में आया कि ये जो अपना स्ट्रक्चर है डायपोलर आयन का, अमीनो एसिड का जो डायपोलर आयन का स्ट्रक्चर है वो एक्चुअली में रियल स्ट्रक्चर है। क्या समझ में आया कि ये जो अमीनो एसिड का डायपोलर आयन स्ट्रक्चर है वो रियल स्ट्रक्चर है और इसको ज्विटर आयन बोला जाता है। And this is the most important thing. पूरे अमीनो एसिड में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज है जो आपको समझ में आनी चाहिए तो दैट इज ज्विटर आयन। ये ज्विटर आयन की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। ओवरऑल मॉलिक्यूल न्यूट्रल है पर इसमें चार्ज सेंटर्स हैं, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है और ये नेगेटिवली चार्ज्ड है। ठीक है, आ रहा है समझ में? चलिए बहुत बढ़िया। अब जब इस स्ट्रक्चर को हम देखते हैं तो बहुत सारी सिचुएशंस और कंडीशंस अराइज करती हैं। ठीक है, physical properties, melting point, solubility, high dipole moment इस स्ट्रक्चर का बहुत शानदार है क्योंकि एक तरफ पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज, एक तरफ पूरा का पूरा नेगेटिव चार्ज, दोनों का डायपोल मोमेंट एक ही डायरेक्शन में आएगा तो हाई डायपोल मोमेंट हो जाएगा। ठीक है, सॉल्ट का मेल्टिंग पॉइंट वगैरह भी काफी अच्छा रहता है क्योंकि आयनिक बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। अब देखो एक शानदार चीज आपको बताता हूं। ये हमारा ओरिजिनल ज्विटर आयन है। अगर मैंने मीडियम बहुत ज्यादा बेसिक कर दिया, मतलब मैंने OH माइनस वाला मीडियम कर दिया, एल्कलीन मीडियम कर दिया, मतलब पीएच मैंने बढ़ा दिया, इस डायरेक्शन में जब मैं जा रहा हूं तो मैं पीएच बढ़ा रहा हूं, तो होगा क्या, बहुत सारे OH माइनस होंगे, वो यहां आ जाएंगे, इससे एक H प्लस खा के चल जाएंगे, तो मेरे पास क्या बनेगा ये। तो जब भी पीएच हाई होता है तो हमारे अमीनो एसिड एनायनिक होते हैं। पीएच हाई में अमीनो एसिड्स एनायनिक हो जाते हैं। COO माइनस तो CO माइनस जैसा ही रहेगा। ये जो NH3 प्लस वाला पार्ट है इसको क्या होगा कि इसका जो H प्लस है जो इसको पॉजिटिव बना रहा है उसको बहुत सारे जो OH माइनस हैं, अ, पीएच ज्यादा होने के कारण वो खा के चले जाएंगे। ठीक है, अब मान लो मैंने बहुत ज्यादा एसिडिक मीडियम कर दिया, मतलब मैंने पीएच काफी लो कर दिया। क्या कर दिया मैंने पीएच को? मैंने पीएच को काफी ज्यादा कम कर दिया, तो होगा क्या? तो होगा ये भैया कि ये जो अपना COO माइनस वाला पार्ट था इसको बहुत सारे H प्लस मिल जाएंगे, तो ये तो अब न्यूट्रल हो जाएगा जैसा आपको यहां पे दिख रहा है, और NH3 प्लस NH3 प्लस जैसा रह जाएगा। तो जब पीएच बहुत कम होता है तो हमारे अमीनो एसिड कैटायनिक हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? कैटायनिक हो जाते हैं। तो पीएच बहुत बढ़ा दिया तो एनायन, पीएच बहुत कम कर दिया तो कैटायन। ठीक है, चलो तो अब इससे एक बहुत शानदार चीज जनरेट होती है जिसको हम बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट। क्या बोलते हैं? आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। क्या बोला जाता है? अमीनो एसिड का आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। ये वो पॉइंट होता है जहाँ पे कि जहाँ पे कि जो नेट अमीनो एसिड है वो मॉलिक्यूल न्यूट्रल होता है। तो अब हम खुद से एक सवाल पूछेंगे कि क्या होगा एक सॉल्यूशन ऑफ अमीनो एसिड को जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड में डाल देंगे, है ना। तो आपने देखा कि अगर पीएच बहुत ज्यादा है तो एनायनिक स्पीशीज हो जाता है, तो जो एनायन है वो किस तरफ भागेगा? एनोड की तरफ। बहुत कम पीएच हुआ तो कैटायनिक स्पीशीज हो जाती है। कैटायन किस तरफ भागेगा? कैथोड की तरफ भागेगा। और अगर मॉलिक्यूल न्यूट्रल है, मॉलिक्यूल अगर न्यूट्रल है तो जो बेसिकली मॉलिक्यूल है वो ना तो कैटायन की तरफ जाएगा ना एनायन की तरफ जाएगा, तो अपनी जगह पर ही पड़ा रहेगा, ठीक है ना। तो इसी बेसिस पर हमने ये तो देख लिया क्वाइट अल्कलीन सॉल्यूशंस में एनायन कैटायन से ज्यादा होते हैं तो माइग्रेशन अमीनो एसिड का एनोड की तरफ होता है क्योंकि एनायन एग्जिस्ट की तरह से करता है। क्वाइट एसिडिक सॉल्यूशन में कैटायन की तरह से एग्जिस्ट करेगा तो कैथोड पे जाएगा, क्यों? क्योंकि कैथोड वाला जो इलेक्ट्रोड होता है वो नेगेटिवली चार्ज्ड होता है। कैसा होता है वो? नेगेटिवली चार्ज्ड होता है, ठीक है। अगर कैटायन और एनायन एग्जैक्टली बैलेंस कर जाते हैं तो कोई भी नेट माइग्रेशन नहीं होता है। इस कंडीशन में एक मॉलिक्यूल तो पॉजिटिव की तरह से एग्जिस्ट करेगा, एक नेगेटिव की तरह से एग्जैक्ट करेगा, एग्जिस्ट करेगा एग्जैक्ट सेम टाइम पर, मतलब ओवरऑल न्यूट्रलिटी होगी इस पॉइंट पर, तो कोई माइग्रेशन नहीं होगा, ना कोई कैटायन की तरफ जा रहा होगा ना कोई एनायन की तरफ, मतलब कैथोड की तरफ कोई नहीं जा रहा होगा और एनोड की तरफ भी कोई नहीं जा रहा होगा, सब अपनी जगह पर बैठे हुए होंगे, ठीक है। तो वो कॉन्सेंट्रेशन मतलब वो पीएच जहाँ पे कि सॉल्यूशन एक पर्टिकुलर अमीनो एसिड का माइग्रेट नहीं करता इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में, कब माइग्रेट नहीं करेगा? जब वो नेट न्यूट्रल होगा, तो उस पॉइंट को, उस पीएच को आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट बोला जाता है और इसका एक स्पेशल नाम रखा जाता है पीआई। क्या नाम रखा जाता है? पीआई। आई मतलब आइसो इलेक्ट्रिक, ठीक है। तो आप इससे एक बार समझा देता हूं, वो पीएच जहाँ पर कि अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल्स का जो सॉल्यूशन है उसमें ना तो पॉजिटिव की तरफ माइग्रेशन होता है ना नेगेटिव की तरफ माइग्रेशन होता है, उस पॉइंट को बोला जाता है आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। क्या बोला जाता है? आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट बोला जाता है, ठीक है। तो वो अमीनो एसिड जिसमें COOH ग्रुप ज्यादा होंगे NH2 ग्रुप से, उसका पीआई 7 से कम होगा। अब बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि ऐसा क्यों, छोटा सा बताऊँगा आपको, डिटेल में समझना है तो आपको eSaral की ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी, उसमें बहुत डिटेल में समझाया है, लंबे टाइम तक समझाया है। देखो अब छोटा मोटा तो अपन समझ ही लेंगे, है ना। कान खुले रखना, बहुत ध्यान से पढ़ना, सोना मत। हमारे पास मान लो ये एक हमारा क्या है ये हमारा? ये तो जिसमें COH और NH2 बराबर है। अब हम एक काम करते हैं कि यहाँ पे भी COOH लगा देते हैं। क्या लगा दिया हमने? COOH यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। अब मान लो पीएच मेरा सेवन है, जैसे ही मेरा पीएच सेवन होगा ये H प्लस निकलेगा, ये H प्लस निकल जाएगा, माइनस चार्ज माइनस चार्ज, इधर एक H एक्स्ट्रा आ जाएगा, NH3 प्लस। तो ये नेट नेगेटिव है क्या? बिल्कुल सर नेट नेगेटिव है, नेट माइनस वन का इस पे चार्ज है। हम क्या चाहते हैं कि नेट न्यूट्रल हो। ये न्यूट्रल किस तरीके से हो सकता है? क्या तरीका है इसको न्यूट्रल बनाने का? इसको न्यूट्रल बनाने का सिर्फ एक तरीका है कि ये जो COOH जो अपनी ताकत दिखा रहे हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, जो अपने H प्लस को लूज कर रहे हैं, हम उनकी ताकत को कम कर दें, हम उनके डिसोसिएशन को रोक दें। तो अब एक बात बताओ, अगर मैं पीएच कम करता हूँ तो मतलब मैं H प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाता हूँ। जैसे ही मैं H प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाऊँगा, इन दोनों COOH ग्रुप पर कॉमन आयन इफेक्ट लगना शुरू हो जाएगा। जिसको इस चीज में दिक्कत आ रही है वो कृपया जाके आयनिक इक्विलिब्रियम ऐप से पढ़ लें, क्योंकि आयनिक इक्विलिब्रियम काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉमन आयन इफेक्ट लगने लग जाएगा। जैसे कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा तो COOH ग्रुप का डिसोसिएशन कम होगा। तो उसमें क्या होएगा कि ये 50% ऑफ द टाइम डिसोसिएट होगा, ये 50% ऑफ द टाइम डिसोसिएट होगा। तो इसमें माइनस जीरो पॉइंट फाइव का चार्ज, इसमें माइनस जीरो पॉइंट फाइव का चार्ज, तो नेट माइनस वन का चार्ज। और यहाँ तो क्योंकि पीएच कम है, मतलब H प्लस बहुत सारे हैं, तो ये तो अपना हमेशा प्लस वन का चार्ज रखेगा, तो माइनस वन और प्लस वन जीरो चार्ज हो जाएगा। आया बात समझ में? हमने कॉमन आयन इफेक्ट लगा के COOH ग्रुप का डिसोसिएशन कम कर दिया। COOH ग्रुप का डिसोसिएशन कम करने से हुआ क्या कि माइनस टू का चार्ज की जगह माइनस वन का चार्ज आया। तो आपको एक ऐसा पॉइंट ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे कि ये कंडीशन अराइज करे, ठीक है। तो हमको एक बात तो समझ में आ गई कि जब भी COOH ग्रुप ज्यादा होंगे तो मॉलिक्यूल को ओवरऑल न्यूट्रल रखने के लिए हमको पीएच सात से कम रखना पड़ेगा। अब आप याद कर लो, अब कोई दिक्कत नहीं है। अगर COOH ग्रुप ज्यादा तो आपका जो पीआई है वो सेवन से कम आएगा। इसका उल्टा, अगर NH2 ग्रुप ज्यादा होंगे तो पीआई जो है वो सात से ज्यादा आएगा। क्या आएगा? सात से ज्यादा। तो लिख लेते हैं COH more than NH2, PI less than seven. अगर COOH NH2 से कम हुए तो PI मोर देन सेवन। इसको अपनी कॉपी में लगा लो, याद कर लो, इसके बेसिस पे बहुत प्यारा सा सवाल करने वाले हैं जो एडवांस में आया था। चलो करें। तो इसको देखो एक बार और लिख लेते हैं कि अमीनो एसिड पॉजिटिवली चार्ज्ड होगा अगर पीएच पीआई से कम हुआ तो। बहुत इंपॉर्टेंट है, positively charged if pH less than PI, याद कर लो इसको। Negatively charged if pH more than PI, ठीक है। ये एक और चीज हो गई जो दिमाग में रखनी है। किसमें रखनी है? दिमाग में रखनी है। रखनी है कि नहीं रखनी है? बोलो, रखनी है सर, तो रखो, किसका वेट कर रहे हो? चालू कर दो याद करना, है ना। सो अमीनो एसिड यार देखो समझ के याद कर रहे हैं, जो अपना वो टेक्निक है ना, एस डी वाई, समझो हो ही गया, देखो करो, याद करो तो कर लेना, ठीक है भाई। Amino acid is negatively charged if pH is more than PI. pH अगर पीआई से ज्यादा हुआ तो नेगेटिवली चार्ज्ड, पीएच अगर पीआई से कम हुआ तो पॉजिटिवली चार्ज्ड। एक बहुत ही महान निहायती आसान सवाल आया था एडवांस्ड के अंदर, साल थोड़ा सा भूल गया हूं मैं किस साल आया था, पर कंपाउंड आपको दिया हुआ था ये, और R1 और R2 दिए हुए थे। आप ध्यान से देखोगे तो NH3 प्लस और COO माइनस बराबर बराबर हैं, तो अभी सारे जो COOH और NH3 NH2 ग्रुप है वो बराबर मात्रा में है। अब आपसे ये बोला गया है कि हम R1 और R2 में ये सारे सब्स्टिट्यूएंट्स लगाते हैं, ठीक है। आपसे बोला है कि how many of these compounds are positively charged at pH 7। तो हमको ये पता है कि अगर पीएच पीआई से कम होगा तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, मतलब पीआई 7 से ज्यादा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पीआई 7 से ज्यादा। पीआई 7 से ज्यादा कब होंगे? जब NH2 मोर देन COOH होगा। बस यहां पे इतनी सी इंफॉर्मेशन इंफर करनी थी, उसके बाद तो सिर्फ काउंटिंग करनी है। H और H तो ना तो NH2 है ना COH, तो ये गया। HCH3 ये भी गया। अब इसमें COOH है R1 सब्स्टिट्यूएंट की जगह पर और R2 पर H है, ठीक है, तो मतलब COOH NH2 से ज्यादा हो गया। हमको क्या चाहिए? हमको चाहिए ये NH2 COOH से ज्यादा। तो इसमें ऐसा हो रहा है क्या? नहीं हो रहा, ये भी गया। CONH2 न्यूट्रल है, इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, this is as good as hydrogen. NH2 group ज्यादा है तो ये अपना एक आ गया। CONH2, CONH2 न्यूट्रल है तो ये भी गया। NH2 इधर भी, NH2 इधर भी, ये भी आ गया। हमको सिर्फ NH2 मोर देन COOH काउंट करना है भाइयों बहनों, ध्यान से सुनना। COH, CONH2 तो COOH ज्यादा, ये भी गया। NH2 ज्यादा ये आ गया और NH2 ज्यादा ये आ गया। तो टोटल अपने पास 1 2 3 4 4 ऐसे आए। तो न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन आया था जिसका आंसर था 4। काफी इजी है उन बच्चों के लिए जिनको ये पीआई पीएच वाला फंडा पता है, तो अब आपको पता हो गया है, तो आप एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी ऐसे चुटकी बजा के कर सकते हो, ठीक है। आया समझ में? चलिए बहुत बढ़िया। अब NH2 ग्रुप के कारण क्या-क्या रिएक्शन आते हैं यार, ये देखो बेसिक कंपाउंड है तो जाके बेसिक रिएक्शन कर देगा। तो आप जब इसके साथ रिएक्शन करवाते हो तो इसके जो NH2 ग्रुप के कारण जो रिएक्शन आते हैं, HBr तो H प्लस है, एसिड है, NH3 प्लस Br माइनस इसके आजू बाजू आके क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। MeCOCl पे आप कराते हो रिएक्शन तो SNAE होके NHCOME बन जाएगा। AC2O के साथ कराते हो तो वापस से क्या हो जाएगा, SNAE वापस से ये हो जाएगा, यहाँ पे NHCOME बन जाएगा। NaNO2HCl तो डायजोटाइजेशन, डायजोटाइजेशन के बाद यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज के बाद H2O का अटैक और OH यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। Very important reaction, very important reaction, diazotization काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है। चलिए NOCl का रिएक्शन करवाओगे तो यहाँ पे NO प्लस है, वापस से सारे काम सब सेम होंगे। डायजोटाइजेशन के बाद Cl माइनस आके अटैक, काम हो गया, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। NaOBr के साथ आप रिएक्शन करवा लोगे तो क्या हो जाएगा, ये रिएक्शन हो जाएगा, सॉर्ट ऑफ SN2 इसको बोला जा सकता है, है ना। चलिए अब COH ग्रुप के कारण रिएक्शन, तो ये एसिडिक होता है, तो अपन इसको फिर से रिएक्शन में बांट लेते हैं। ROH के साथ रिएक्शन करवाऊंगा तो वो इस पे जाके अटैक कर देगा, OH बाहर और OR जुड़ जाएगा, ठीक है। NaOH के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ये तो डीकार्बोक्सिलेशन है, तो COH यहां से हट जाएगा, उसकी जगह यहां पर हाइड्रोजन लग जाएगा। NaHCO3 के साथ तो सोडियम का सॉल्ट, मतलब ये हटके यहाँ पे Na प्लस लग जाएगा, यहाँ CO माइनस हो जाएगा, ठीक है। LiAH मतलब ये बेसिकली LAH है, तो ये रिडक्शन करा देगा, रिडक्शन करा देगा तो ये क्या कर देगा, CH2OH बना देगा। NH3, NH3 यहाँ पे SNAE करा के CONH2 बना देगा, अमाइड फॉर्मेशन हो गया। क्या फॉर्मेशन हो गया, अमाइड का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। चलिए हीटिंग इफेक्ट वेरी इंपॉर्टेंट, वापिस से हीटिंग इफेक्ट अमीनो एसिड का। अब अमीनो एसिड अल्फा है कि बीटा है कि गामा है कि डेल्टा है कि ईटा है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। Heating of amino acid leads to intermolecular dehydration to form cyclic diamides. ये बात हो रही है अल्फा के लिए, अगर अल्फा अमीनो एसिड है तो, ठीक है। तो ये अल्फा पोजीशन, इसका अमीनो एसिड, ये वाले अमीनो एसिड की अल्फा पोजीशन पे, तो पानी बाहर निकल जाएगा कुछ इस तरीके से, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बन जाएगा और फाइनली आपका कुछ इस तरीके का कंपाउंड बन जाएगा, साइक्लिक अमाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, साइक्लिक अमाइड। तो जब अल्फा अमीनो एसिड्स की हम बात करते हैं तो साइक्लिक अमाइड बन जाता है। चलिए बहुत बढ़िया। अगर एलेनिन को आप हीट करेंगे तो दो डायस्टीरियोमर्स ऑब्टेन होंगे, कैसे, ऐसे, ये फाइनल प्रोडक्ट बने, ठीक है। अब यहां पे अगर आप देखोगे तो कॉस है, ऊपर एमी नीचे एमी, ऊपर एच नीचे एच, इधर एनएच इधर एनएच, इधर डबल बॉन्ड हो इधर डबल बॉन्ड हो, मतलब हर डायरेक्शन पर इक्वल और अपोजिट चलने पर सेम ग्रुप आ रहा है। तो यहां पे कॉस इज प्रेजेंट, तो ये इनएक्टिव हो गया, तो यहां पे सिर्फ एक कंपाउंड बनेगा, ठीक है। यहां पे नो कॉस नो पॉस, तो ये ऑप्टिकली एक्टिव हो गया, तो प्लस माइनस दोनों बनेंगे। तो जब आप इसको हीट करते हो तो टोटल तीन प्रोडक्ट बनेंगे। कितने प्रोडक्ट बनेंगे, तीन, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब जब हम बीटा अमीनो एसिड को हीट करते हैं तो alpha beta unsaturated salt form होता है, कुछ इस तरीके से। ये अल्फा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन, बीटा पे NH2 तो कहलाएगा beta amino acid. Beta amino acid को हीट करेंगे तो बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। R C H double one C H C O O N H four, है ना, ठीक है। आ रहा है समझ में, आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में, बताओ। तो अल्फा अमीनो एसिड में क्या बना था, साइक्लिक अमाइड बना था। बीटा अमीनो एसिड में क्या बना, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड सॉल्ट, तो ये C O O plus N H four minus. चलिए बहुत बढ़िया। अब gamma delta eta amino acid को भी हीट कर लेते हैं, तो गामा और डेल्टा को करते हैं तो लैक्टम बनता है। क्यों? क्योंकि फाइव और सिक्स मेंबर रिंग यहां पे बनती है जो कि स्टेबल होती है।
जब हम ईटा अमीनो एसिड को हीट करते हैं तो पॉलीमर बनता है, क्योंकि इसमें अगर हम लैक्टम बनाते तो सेवन मेंबर्ड लैक्टम बन जाता, सेवन मेंबर्ड रिंग स्टेबल नहीं होती, तो फिर पॉलीमराइजेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? पॉलीमराइजेशन हो जाता है, ठीक है। सो यहां से ये अपना पानी बाहर जाता हुआ आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे गामा लैक्टम बन गया प्लस पानी बन गया। हम आ, देखो ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा और ये डेल्टा। तो डेल्टा को हीट किया, दिस इज अल्फा बीटा, ये अल्फा नहीं है, अल्फा ये है, अल्फा बीटा और ये गामा। गामा को हीट किया तो फाइव मेंबर रिंग बनी, डेल्टा को हीट किया तो सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगी, अभी देख लेना बन गई, और पानी बन जाएगा। अब अगर आप सेवन मेंबर को हीट करोगे, मतलब आप इससे ज्यादा पे जाओगे, ईटा पे जाओगे, तो सेवन मेंबर रिंग बनेगी जो नहीं बन सकती। तो जब हम ईटा अमीनो एसिड को हीट करते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, ये बन जाता है। And this is nylon six, very important polymer. आप सिंथेटिक कपड़े पहनते हो? पहनते हैं, उसमें यूज होता है। नाइलॉन की रस्सियां आती है, हम जिसपे कपड़े सुखाते हैं, उसमें यूज होता है। तो नाइलॉन सिक्स बनाने का ये एक अच्छा तरीका है। क्या है ये? नाइलॉन सिक्स बनाने का अच्छा तरीका है। चलिए अब अगर हम बात करें पेप्टाइड की, तो पेप्टाइड एक काइंड ऑफ अमाइड होता है जो कि इंटरमोलिकुलर रिएक्शन, किस किस का, अमीनो ग्रुप एक अमीनो एसिड और कार्बोक्सिल ग्रुप दूसरा अमीनो एसिड में से। देखो कार्बोक्सिल ग्रुप एसिडिक है, अमीनो ग्रुप बेसिक है, तो एसिडिक और बेसिक ग्रुप को एक दूसरे से जन्मजात प्यार होता है, वो एक दूसरे से रिएक्शन करने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं, तो ये दोनों भी रेडी रहते हैं, ठीक है। Dipeptides are made from two amino acids, tripeptide from three and so on and so forth. आपको डेकापेप्टाइड भी बनाना है तो बहुत सारे अमीनो एसिड लेने पड़ेंगे, है ना। विच मे बी सेम और डिफरेंट, सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। अगर थ्री टू टेन अमीनो एसिड है तो पेप्टाइड को ओलिगोपेप्टाइड बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ओलिगोपेप्टाइड। कब? जब आपने तीन से दस अमीनो एसिड रेसिड्यूज को मिला के एक कंपाउंड को बनाया है, ठीक है। अगर ग्यारह से सौ अमीनो एसिड हैं, भाई हमने पॉली किसी पेप्टाइड को हमने ब्रेक किया तो हमको ग्यारह से सौ अमीनो एसिड मिले तो वो पॉलीपेप्टाइड कहलाता है। और अगर सौ से ज्यादा अमीनो एसिड मिले हमको हाइड्रोलिसिस कराने पर, पेप्टाइड को ब्रेक करने पर, तो फिर वो क्या कहलाते हैं? मैक्रोपेप्टाइड। क्या कहलाते हैं? मैक्रोपेप्टाइड कहलाते हैं, ठीक है। सो पेप्टाइड किस तरीके से बनाया जाता है? आपने ये रिएक्शन किया, ये आपस में बढ़िया मस्ती से रिएक्शन कर लेंगे और रिएक्शन करने के बाद ये कंपाउंड बना देंगे, क्योंकि यहां से पानी बाहर हो जाएगा और ये कार्बन का नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बन जाएगा। So this is peptide linkage, ये अपना पेप्टाइड लिंकेज है। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में, दिख रहा है कि नहीं? तो ये अपना क्या है? पेप्टाइड लिंकेज है और इसको बोला जाता है ग्लाय ग्लाय। किससे मिलके बनाया ये? ग्लाय ये है, ग्लाय ये है, तो ग्लाय ग्लाय, क्योंकि दोनों ग्लाय हैं। अच्छा, अब इसके नेमिंग के भी कुछ एक रूल होते हैं, ठीक है। ये फिनाइल एलेनिन है, ये दूसरा एक अपना है, तो ये इस तरह से कुछ कहलाएगा। अभी देखते हैं कन्वेंशन से वो अमीनो एसिड जिसमें फ्री अमीनो ग्रुप है उसको हम लेफ्ट में लिखते हैं, ठीक है।
कौन सा अमीनो एसिड जिसमें फ्री NH2 ग्रुप है तो उसको हम क्या करते हैं, लेफ्ट में लिखते हैं। जिसमें फ्री COOH ग्रुप है उसको क्या करते हैं, राइट में लिखते हैं। उसको कहां पे लिखते हैं, राइट में लिखते हैं। So the amino acid with the free amino group is written at the left end and the one with the unreacted carboxyl group is written at the right end. तो इसको एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है। ये कहलाता है एलाग्लाय। देखो ये वाला पार्ट किसका है, ये फ्री NH2 है और ये एलेनिन है, तो पहले उसका एब्रीविएशन एला यूज किया। यहां देखो ये फ्री COOH है, तो इसका एब्रीविएशन ग्लाय यूज किया, तो एला ग्लाय। और ये क्या है, डायपेप्टाइड है, क्योंकि ये दो अमीनो एसिड से मिलकर बना है। जब हम इसका एक वाटर के साथ रिएक्शन कराएंगे तो यहां से ये बॉन्ड टूट जाएगा और वापस से आपको पूरा का पूरा एलेनिन एंड ग्लाइसिन मिल जाएगा, ठीक है। डायपेप्टाइड है ये, ऐसे ट्राइपेप्टाइड, टेट्रापेप्टाइड। तो एक इंपॉर्टेंट छोटा सा एक पर बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हमारे सामने आता है कि अगर हमको संख्या दे दी जाए कि आपके पास भाई इतने अमीनो एसिड हैं और बताओ कितने पेप्टाइड बनेंगे, तो वो फॉर्मूला होता है x की पावर n, ठीक है, जहां पे x है type of amino acid interacting and n है number of amino acid molecule जो इंटरैक्ट कर रहे हैं। मतलब अगर मान लो आपके पास तीन टाइप के अमीनो एसिड हैं, तीन टाइप के अमीनो एसिड हैं और वो तीनों आपस में एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके पेप्टाइड बना रहे हैं, तो फॉर्मूला हो जाएगा थ्री की power three is equal to twenty seven formation बन जाएगी। तो इससे कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। ग्लाइसिन कितने ट्राइपेप्टाइड बना सकता है, तो x की पावर n, x था नंबर ऑफ अमीनो एसिड जो लिए हैं, ये वन है, तो जब भी सिर्फ एक हमने मॉलिक्यूल लिया है, अमीनो एसिड लिया है रिएक्ट करने के लिए, तो टोटल पेप्टाइड वन ही बनेगा। तो ये काफी सिंपल केस है, वन की पावर आप कितना भी कर लो वन ही रहता है। ग्लाइसिन एंड एला, तो x की वैल्यू टू, डायपेप्टाइड बोला है तो n की वैल्यू टू, सो टू की power two is equal to four, ठीक है। ग्लाय एला कितने ट्राइपेप्टाइड बना सकते हैं, x की वैल्यू टू, n की वैल्यू थ्री, तो x की power n is equal to two की power three is equal to eight, ठीक है। बहुत सिंपल है, बहुत चिल है, काफी इजी क्वेश्चंस हैं इससे, है ना। तो आंसर हो गया एट। एक और क्वेश्चन है भाई, एक डेकापेप्टाइड है, जब आप उसका हाइड्रोलिसिस कराते हो तो ग्लाइसिन मिलता है, एलानिन मिलता है और फिनाइल एलानिन मिलता है। ग्लाइसिन जो है 47% कंट्रीब्यूट करता है to the total weight of the hydrolysed products. तो नंबर ऑफ ग्लाइसिन यूनिट जो प्रेजेंट है डेकापेप्टाइड के अंदर वो हमको बताना है। क्या पूछ रहा है ध्यान से सुनो। आपको एक डेकापेप्टाइड दिया है जिसको कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कराने पर, जैसे मान लो मेरे पास दो अमीनो एसिड है, मैं इसको ए और एक को बी लिख रहा हूं। इन्होंने ए और बी ने मिलकर पेप्टाइड बना लिया, तो इसको तोड़ने के लिए अपने को कितने मॉलिक्यूल लगेंगे पानी के? वन एच टू ओ लगेगा। मान लो अपने पास ए बी सी तीन अमीनो एसिड से मिलकर बना हुआ एक पेप्टाइड है, तो इसको तोड़ने के लिए कितने वाटर मॉलिक्यूल लगेंगे? जितने बॉन्ड उतने वाटर मॉलिक्यूल लगेंगे, और नंबर ऑफ बॉन्ड्स हमेशा नंबर ऑफ अमीनो एसिड से एक कम होते हैं। तो डेकापेप्टाइड मतलब दस अमीनो एसिड है, कुछ ऐसे A B C D E F G I J K L M N O P, पर वहां तक नहीं जाएगा, A B C D E F G I J K, नहीं ऐसा नहीं, जो भी है मतलब टोटल दस है, है ना। तो टोटल दस है, तो कितने पानी के मॉलिक्यूल लगेंगे? बॉन्ड कितने बनेंगे? दस अमीनो एसिड रिएक्ट करेंगे तो नौ, तो नौ पानी के मॉलिक्यूल लगेंगे। तो इसको हाइड्रोलाइज करने में हमको कितने पानी के मॉलिक्यूल लगेंगे? नौ। बस इस क्वेश्चन में यही करना है। तो देखो ये हमारा मॉलिक्यूल है, इस तरह से होगा। Total H two required to hydrolyse dipeptide, एक डेकापेप्टाइड के लिए नौ। तो टोटल वेट कितना हो गया प्रोडक्ट का? भाई डेकापेप्टाइड का वेट सेवन नाइंटी सिक्स, और ये टूटेगा तो पानी के मॉलिक्यूल का वेट भी ऐड होगा इसके अंदर, पानी वेस्ट नहीं हो रहा ना, जा जाके जुड़ रहा है ना अलग अलग हमारे अमीनो एसिड्स के साथ जो टूट के बन रहे हैं। तो पानी का वेट कितना हुआ भाई? नौ पानी के मॉलिक्यूल आपने ऐड करे थे, तो आप नौ को अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर लो, पानी का मॉलिक्यूलर वेट होता है एटीन। तो टोटल वेट जो प्रोडक्ट का हो जाएगा वो हो जाएगा डेकापेप्टाइड का वेट प्लस पानी का वेट विच इज नाइन फिफ्टी एट। उस नाइन फिफ्टी एट ग्राम में से forty seven percent, forty seven percent क्या है? ग्लाइसिन है। तो इस नाइन फिफ्टी एट का फोर्टी सेवन परसेंट निकाल लेते हैं, अप्रोक्सीमेटली फोर फिफ्टी। और आपसे पूछा जा रहा था कि कितने यूनिट्स आपको ग्लाइसिन के मिलेंगे, तो एक यूनिट का मास निकाल लो, फोर फिफ्टी से उसको डिवाइड कर दो, तो एक यूनिट ग्लाइसिन का मास अराउंड पिचहत्तर होता है, तो चार सौ पचास अपॉन पिचहत्तर इज इक्वल टू छह। तो एक बहुत शानदार न्यूमेरिकल टाइप या सिंगल करेक्ट टाइप ये क्वेश्चन बन गया। समझने की सिर्फ एक बात थी कि number of molecules of water कितने यूज होंगे, तो वो उतने यूज होंगे जितना कि मतलब आपको कोई सा भी पेप्टाइड दिया है, है ना, माइनस वन, तो डेकापेप्टाइड है तो नौ, पेंटापेप्टाइड है मतलब पांच का तो चार पानी के मॉलिक्यूल, ट्राइपेप्टाइड है तो दो पानी के मॉलिक्यूल, डाइपेप्टाइड है तो एक पानी का मॉलिक्यूल। आ रहा है समझ में? ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अब बात कर लेते हैं छोटी मोटी प्रोटीन्स की। देखो अब प्रोटीन्स की मेजर रीडिंग एनसीईआरटी से लगानी है, है ना। एक एक शब्द यहां पे एनसीईआरटी का कवर हम नहीं कर रहे, मैं चाहता हूं कि आप एनसीईआरटी की रीडिंग करें।
प्रोटीन्स का हम एक छोटा सा हिस्सा जो हमको समझना है वो हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, पर प्रोटीन्स आपको एनसीईआरटी से रीड करना है, ठीक है। चलिए, प्रोटीन को हम लेते हैं ग्रीक वर्ड प्रोटीन से, जो मीन करता है फर्स्ट, और क्योंकि प्रोटीन से हम बने हैं, सारी दुनिया बनी है, तो ऑब्वियसली इनको सबसे पहले सर्वप्रथम का दर्जा दिया जाना चाहिए। तो जितने भी केमिकल कंपाउंड्स है, proteins must almost certainly be rank first, क्योंकि ये सब्सटेंस ऑफ लाइफ है। बहुत बढ़िया बात है। प्रोटीन्स ज्यादातर एनिमल्स और प्लांट इन्हीं के बने हुए होते हैं, यही उसको होल्ड टुगेदर करते हैं और यही उसको रन भी करते हैं, ठीक है। Found in all living cells, जितने भी लिविंग सेल्स हैं सब में प्रोटीन मिल जाता है। केमिकली प्रोटीन जो होते हैं वो हाई पॉलीमर्स होते हैं, पॉलीअमाइड्स होता है, और वो मोनोमर जिससे ये डिराइव होते हैं वो अल्फा अमीनो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं। तो जो हमने अल्फा अमीनो कार्बोक्सिलिक एसिड देखे वो सब इनके मोनोमर्स होते हैं, ठीक है। इन अल्फा अमीनो एसिड के हम पॉलीमर बनाते जाएँगे, एक पर्टिकुलर टाइप से जब ये जुड़ेंगे, एक ज्योमेट्री में जुड़ेंगे तो प्रोटीन्स क्रिएट होंगे, ठीक है। एक सिंगल प्रोटीन मॉलिक्यूल हंड्रेड या even thousands of amino acid को कंटेन करता है। डीएनए और आरएनए की वो फेमस इमेजेस आपने देखी होगी, हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में घूम फिर के जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। These units can be of 20 odd different kinds. तो आप सोच के देखो, नीचे 20 है, ऊपर मान लो हजार के मॉलिक्यूल, हजार मॉलिक्यूल बन के एक प्रोटीन बन रहा है, तो नंबर ऑफ प्रोटीन्स जो बन सकते हैं वो 20 की पावर 1000 हो जाएँगे, तो almost infinite type of proteins बनाए जा सकते हैं, ठीक है। A polypeptide with more than 100 amino acid residues having molecular mass higher than 10,000, इसको टेक्निकली प्रोटीन बोला जाता है। किसको टेक्निकली प्रोटीन बोला जाता है? इस पर्टिकुलर कंपाउंड को टेक्निकली प्रोटीन बोला जाता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। प्रोटीन को हम क्लासिफाई कर सकते हैं दो टाइप में, उनके मॉलिक्यूलर शेप के बेसिस पर, fibrous proteins and globular proteins. तो ये तो शीट लाइक होते हैं, ये लंबे चौड़े बिछे हुए होते हैं, जैसे हमारे पर्दे टाइप के होते हैं ना, लंबे चौड़े एकदम चद्दर टाइप के बोल सकते हैं, चद्दर बड़ी बड़ी लंबी लंबी शीट्स बनी होती है, तो बोला जाता है फाइब्रस प्रोटीन्स। ये स्फेरिकल होते हैं, इसमें बॉन्डिंग कुछ इस तरीके से होती है कि ये गोलाकार हो जाते हैं, है ना। जिसने भूल भुलैया देखी होगी उसको बड़ा जोक याद आया होगा गोलाकार बोलने पर, ठीक है। तो ये क्या हो जाते हैं, गोलाकार हो जाते हैं, तो इसलिए ग्लोब्यूलर प्रोटीन्स, ठीक है। प्रोटीन का स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो structure and shape of protein को हम चार डिफरेंट लेवल पर स्टडी कर सकते हैं। प्राइमरी जो सबसे बेसिक है, फिर दो प्राइमरी मिलके या दो से ज्यादा प्राइमरी मिलके सेकेंडरी बनाते हैं, बहुत सारे सेकेंडरी स्ट्रक्चर मिलके टर्शरी स्ट्रक्चर बनाते हैं, और बहुत सारा टर्शरी स्ट्रक्चर मिलके फिर फाइनली क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनाता है। हर लेवल पिछले वाले लेवल से ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता जाता है। यार प्रोटीन्स का स्ट्रक्चर बहुत सुपर कॉम्प्लेक्स होता है, सुपर मजेदार होता है। मेजरली ये सब आपस में कनेक्टेड रहते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग से, डाइसल्फाइड से, है ना।
ये कुछ एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। प्रोटीन जो फाइंड होते हैं लिविंग सिस्टम में, जिनकी डेफिनेट कॉन्फ़िगरेशन होती है और बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है, इनको नेटिव प्रोटीन बोला जाता है। नेटिव मतलब ये किसी एक पर्टिकुलर जगह पर हमको मिलते हैं, तो क्या बोला जाता है इनको? नेटिव प्रोटीन बोला जाता है। ठीक है, अब मान लो हमने नेटिव प्रोटीन के साथ कुछ छेड़खानी कर ली, कुछ कबाड़े कर दिए उसके साथ, तो क्या होगा? चलो वो देखते हैं। तो अब मान लो अपन इसके साथ कुछ फिजिकल या केमिकल चेंज कर देते हैं, तो इसको बोला जाता है कि ये डीनेचर हो गया है। मतलब इसकी जो नॉर्मल नेचुरल स्टेट थी आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया है, तो इसको बोला जाता है कि यार ये प्रोटीन जो है ना वो डीनेचर्ड हो चुका है। ये मेडिकल लाइन में बहुत कॉमन है कि भाई डीनेचुरेशन हो गया है। ये जिस चीज, चीज अपने जो नेचुरल सोर्स में जिस टाइप में मिल रही थी ना, हमने उस टाइप को बिगाड़ दिया है, चेंज कर दिया है, तो डीनेचर्ड प्रोटीन इसको बोला जाता है कि भाई डीनेचर इसका हो, डीनेचुरेशन इसका हो गया है। ठीक है, तो एंट्रोपी बढ़ जाती है या और बायोलॉजिकल एक्टिविटी लूज हो जाती है। जैसे मैं आपको बताता हूं कि मोस्टली प्रोटीन्स का ना एक स्पेसिफिक शेप होता है। जैसे मान लो कोई प्रोटीन इस शेप का है, अपनी बॉडी के अंदर जो रिसेप्टर हैं वो कुछ इस, इस शेप के हैं, है ना, या फिर जैसे भी हैं जो इसके साथ एकदम फिट हो सकते हैं। मान लो अपनी बॉडी के अंदर के रिसेप्टर भी कुछ इस शेप के हैं, तो ये जाके इसके साथ फिट हो जाएगा। अब अगर गलती से आपने इसका नया शेप डीनेचर करके ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, तो अब यहां पे जो है इंटरलॉकिंग नहीं हो पाएगी, तो ये फिट नहीं हो पाएगा। तो हमने उस एक्टिविटी जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी थी इस वाले प्रोटीन की, हमने उसको लूज करा दी। ठीक है, इसका एक बहुत कॉमन एग्जांपल जो है वो हम अंडे का डीनेचुरेशन कर देते हैं। डीनेचुरेशन रिवर्सिबल भी हो सकता है, इरिवर्सिबल भी हो सकता है। डीनेचुरेशन के दौरान 2 degree and 3 degree structure destroy होते हैं। देखो जो अपना बेसिक स्ट्रक्चर था ना, जो बेसिक अमीन था वो तो सेम रहता है, अमीनो एसिड था, अमीन नहीं, जो बेसिक अमीनो एसिड था वो तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही रहता है, सेम रहता है। पर जो 2 डिग्री और 3 डिग्री थे, जो स्ट्रक्चरिंग आपने करी थी वो स्ट्रक्चरिंग चेंज हो जाती है। ठीक है, दस जो अब हम एग वाइट का कोएगुलेशन कराते हैं, एग प्रोटीन को बॉईल करके, जब आप अंडे को बॉईल करते हो तो उसमें कोएगुलेशन हो जाता है, तो ये इरिवर्सिबल प्रोटीन डीनेचुरेशन का एक एग्जाम्पल है। ठीक है ना, बढ़िया। चलिए, प्रोटीन के दो टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला होता है ब्यूरेट टेस्ट। एडिशन ऑफ बहुत कम छोटा सा मात्रा में, छोटी सी कॉन्सेंट्रेशन में जब हम CuSO4 का सॉल्यूशन मिलाते हैं एल्कलीन सॉल्यूशन में के, किसके एल्कलीन सॉल्यूशन में, प्रोटीन के एल्कलीन सॉल्यूशन में, तो होता क्या है, इससे एक पॉजिटिव टेस्ट आता है। और वो हम इंडिकेट कैसे होता है, वो जब अगर आपको pink violet to purple violet colour मिलता है, तो आपने वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन ले रखा है CuSO4 का, आपने उसमें क्या किया, आपने उसमें सिर्फ इतना सा काम किया कि आपने उसमें अपना प्रोटीन मिला दिया, ठीक है। प्रोटीन का भी एल्कलीन सॉल्यूशन होना चाहिए। जब आपने उसमें मिलाया और अगर आपको एक पिंक वॉयलेट या पर्पल कलर कुछ ऐसा मिला तो आप क्या बोलोगे कि भैया ये पक्के से प्रोटीन ही इसमें था। अगर प्रोटीन नहीं है तो पिंक वॉयलेट या पर्पल कलर नहीं आएगा। तो ये तो हो गया पहला टेस्ट जिसको हम ब्यूरेट टेस्ट बोलते हैं। दूसरा होता है निनहाइड्रिन टेस्ट। निनहाइड्रिन टेस्ट में अमीनो एसिड और प्रोटीन के लिए यह टेस्ट किया जाता है जिसमें कि फ्री NH2 ग्रुप है। सिर्फ ये उन्हीं अमीनो एसिड और प्रोटीन में काम करेगा जहां पे एक फ्री NH2 ग्रुप है। अमीनो एसिड्स को हम डिटेक्ट करते हैं निनहाइड्रिन टेस्ट से। तो इसमें हमको पता कैसे चलता है कौन सा कलर चेंज होता है। जितने भी अमीनो एसिड होते हैं वो सब वायलेट कलर्ड प्रोडक्ट देते हैं निनहाइड्रिन के साथ, ठीक है। प्रोलीन और फोर हाइड्रोक्सी प्रोलीन के अलावा, क्योंकि ये दोनों येलो कलर देते हैं। तो अगर प्रोलीन और फोर हाइड्रोक्सी प्रोलीन हुआ तो आपको निनहाइड्रिन टेस्ट में येलो कलर मिल जाएगा। उसके अलावा जितने भी अमीनो एसिड्स हुए वो आपको वॉयलेट कलर दे देंगे। तो ये दो टेस्ट थे प्रोटीन के जो हमने देखे, ठीक है। तो इसी के साथ बायोमोलिक्यूल हमारा होता है समाप्त। बायोमोलिक्यूल का एक हंड्रेड परसेंट वो करने के लिए आपको एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए है, ठीक है। हम ऑलमोस्ट सारा कुछ कवर कर चुके हैं प्रोटीन की थोड़ी सी थ्योरी के अलावा, तो आपको एनसीईआरटी पूरी एंड टू एंड इसकी पढ़नी है, ठीक है ना। बस तो यार आपको काफी मजा आ रहा है, है ना। बच्चों का इतना सारा सपोर्ट और ढेर सारा प्यार भी मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। और जैसा कि हम हमेशा बोलते हैं कि पढ़ाई करो, प्रचंड करो, है ना। और चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेना, बहुत मेहनत लग रही है, आप सबको बताए इतना ऑसम कंटेंट बनाने में, पूरी डेप्थ में जाने पर पर शॉर्ट में बनाने में बहुत टाइम लगता है ऐसी सारी चीजें करने के लिए। तो जब आप सब्सक्राइब करते हो, वीडियो को लाइक करते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हो, तो एक बहुत मोटिवेशन मिलता है, है ना। अच्छा लगता है, फील गुड होता है, तो हमें भी फील गुड करवाओ, ठीक है। तो आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है ताकि आपको आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चले तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में।